हेलो स्टूडेंट, मैं doctor Ayush Pareek, team zoology CLC Sikar से आप सभी का स्वागत है CLC के यूट्यूब चैनल पे। तो स्टूडेंट्स, ये है हमारा दंगल नंबर वन और इसमें जो जूलॉजी का पोर्शन है वो मैं डिस्कस करूंगा, जिसमें हमारे पार्ट वन टू थ्री का जो कंबाइंड सिलेबस है वो यहाँ पर आ रहा है। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए टॉपिक को, जो क्वेश्चन है उन्हें डिस्कस करना शुरू करते हैं। उम्मीद है कि आपका पेपर अच्छा गया होगा। देखिए पहला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, which of the following teeth are present in child of age below five year. पांच वर्ष से कम आयु के बच्चे में निम्न में से कौन से दांत उपस्थित होंगे? तो पहली जानकारी हमें क्या मिल रही है कि आपसे किसकी बात की है, पांच साल से कम उम्र का बच्चा, ठीक है, पांच वर्ष से कम आयु का बच्चा। आप लोग जानते हैं इंसानों में जो डेंटेशन है वो डाइफायोडोंट है, द्विबार दंती है, ठीक है। तो शुरुआती दांत आते हैं पांच साल से कम उम्र के बच्चे में, वो अस्थायी यानी कि टेम्पररी टीथ होते हैं, जिन्हें हम मिल्क टीथ भी कहते हैं। और then फिर आगे की उम्र में इक्कीस साल तक की उम्र में जो दांत आते हैं उन्हें हम लोग परमानेंट टीथ कहते हैं। तो पांच साल के बच्चे में कौन से वाले दांत उपस्थित होंगे? तो देखिए पांच साल के बच्चे का अगर मैं डेंटल फॉर्मूला लिखूं, एक सिंपल सी बात है, अगर मैं डेंटल फॉर्मूला फॉर्मूला लिखता हूं बच्चे का तो हमारे सामने ये आता है टू। अच्छा, अगर आप लोग जानते हैं डेंटल फॉर्मूला का जो आपका फॉर्मूला है उसमें हम किस तरह से लिखते हैं, इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर, ठीक है, इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर। ये मान लेते हैं कि बच्चे का अपर जॉ हो गया और ये हो गया लोअर जॉ, ये सेंटर की लाइन। तो बच्चे की हम बात कर रहे हैं तो इस तरह से देखिए, इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर, इधर भी इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर। पांच साल से कम उम्र का बच्चा है तो इसमें जो दांत उसके नहीं आएंगे, देखिए मानव के जो दंत हैं, मानव के जो टीथ हैं, उनमें से दो ऐसे दांत हैं, मतलब दो प्रकार के ऐसे दांत हैं जो कि मोनोफायोडोंट होते हैं, जो जीवन में एक ही बार आते हैं। एक तो हो गए प्रीमोलर्स, ठीक है, कौन से हो गए प्रीमोलर्स, और एक हो गया लास्ट मोलर, ठीक है। तो प्रीमोलर और लास्ट मोलर किस में देखने को मिलेंगे आपको, एडल्ट्स में। तो ये बच्चे में नहीं मिलेंगे। इंसाइजर आपको बिल्कुल देखने को मिलेंगे, कितने देखने को मिलेंगे इंसाइजर? इंसाइजर आपको बच्चे में देखने को मिलेंगे दो, कैनाइन भी कितने देखने को मिलेगा वन, पर प्रीमोलर क्योंकि आए नहीं तो कितने देखने को मिलेंगे जीरो। और मोलर वैसे तो तीन होते हैं पर बच्चे में शुरू के दो हैं, लास्ट वाला मोलर जिसे हम अक्कल दाढ़ या विजडम टीथ कहते हैं, ये बाद में आता है, 18 साल से लेकर के 21 साल की उम्र के बीच में आता है। और 18 साल एक वोटिंग राइट की भी एज होती है, इसलिए इसको हम लोग विजडम टीथ के नाम से भी जानते हैं। तो अभी बच्चे में क्योंकि पांच साल से कम उम्र का बच्चा है तो केवल मोलर कितने देखने को मिलेंगे आपको, दो देखने को मिलेंगे, टू वन जीरो टू। ये डेंटल फॉर्मूला हो गया बच्चे का। अब यहाँ पे आपके सामने दांत दे रखे हैं, तो आपको इनमें से कौन से छांटने हैं? इंसाइजर, कैनाइन और शुरू के दो मोलर। अगर आप लोग ए को देखोगे तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं? इंसाइजर को। आप बी को देखोगे, देखिए थर्ड नंबर पर, तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? कैनाइन को। सी को देखोगे तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? प्रीमोलर को। और यहां पर देखोगे आप डी को, तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ये रिप्रेजेंट कर रहा है फर्स्ट टू मोलर्स को। किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? शुरू के दो मोलर्स को। तो बच्चे में कौन से दांत नहीं है? प्रीमोलर नहीं है, बाकी के सारे मिलेंगे, मतलब ए वाला मिलेगा, बी वाला मिलेगा और डी वाला मिलेगा। कौन सा नहीं मिलेगा इस डायग्राम के अकॉर्डिंग? सी वाला नहीं मिलेगा। तो हमें कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है जिसमें ए दे रखा हो, जिसमें बी दे रखा हो और डी दे रखा हो। तो देखिए इसमें ए बी सी डी सब दे दिया, इसलिए गलत हो गया। इसमें केवल ए बी सी दे दिया, सी तो है ही नहीं, तो गलत हो गया। आप थर्ड ऑप्शन देखिए, only A B and D are present, यानी कि ए बी डी प्रेजेंट है। इसमें फिर से सी दे दिया, इसलिए गलत हो गया। तो सही आंसर जो हमारा यहां पर आता है वो कितने नंबर पर आ गया? Third option is the correct answer. चलिए आगे चलते हैं। फिर से देखिए यहां पर आपको कॉलम्स की क्या करनी है, मैचिंग करनी है, कॉलम वन और कॉलम टू, और सही ऑप्शन आपको छांटने हैं। देखिए गुदा की अवरोधनी यानी कि स्फिंक्टर ऑफ एनस। अगर स्फिंक्टर ऑफ एनस की हम लोग बात करें तो कहां मिलेगा? अगर आप देखोगे तो थर्ड ऑप्शन पे, आहार नाल के अंतिम भाग के खुलने का नियमन, guard the opening of terminal part of alimentary canal. Alimentary canal की जो पोस्टीरियर ओपनिंग है वो कौन होती है? एनस, और वहां उसको गार्ड कौन करता है? Anal sphincter. तो ए के सामने हम लोग कितना लगा सकते हैं? थर्ड। कार्डियक अवरोधनी सब लोग जानते हैं, ईसोफेगस जहां खुलती है स्टोमक के एंटीरियर पार्ट में यानी कि अग्रभाग में, वहां लगी होती है कार्डियक अवरोधनी। तो देखिए कार्डियक अवरोधनी के लिए अगर आप आंसर छांटोगे तो क्या हो जाएगा, यहां पर देखो fourth option, between oesophagus and anterior stomach. ठीक है, तो कार्डियक स्फिंक्टर के सामने हम कितना लगा सकते हैं? कार्डियक स्फिंक्टर के सामने हम लोग लगा सकते हैं बी में आपका, बी में हम लोग लगा सकते हैं फोर्थ, यानी कि ग्रसिका और अग्र आमाशय के मध्य। स्फिंक्टर ऑफ ओडी सब लोग जानते हैं, हिपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट यानी कि यकृत अग्नाशयी नलिका ग्रहणी में ड्यूडेनम में जब खुलती है तो उसकी ओपनिंग पर जो स्फिंक्टर लगा रहता है वो कौन सा होता है? Sphincter of OD. तो opening of hepatopancreatic duct into duodenum यानी कि ओडी की अवरोधनी में हम क्या लगा सकते हैं? ग्रहणी में यकृत अग्नाशयी नलिका का खुलना वहां पर उपस्थित होती है। इलियोसिकल कपाट जहां पर इलियम सीकम में खुलती है उसकी ओपनिंग को गार्ड करता है इलियोसिकल कपाट। और इलियोसिकल कपाट का कार्य ये होता है कि जो भी आपका अनडाइजेस्टेड फूड है जो कि अब फीकल मैटर के तौर पर इलियम को क्रॉस करने के बाद जाना जाएगा, वो वापस इलियम में ना आए, इसलिए यहां पर वॉल्व है, क्योंकि वॉल्व का काम होता है बैक फ्लो को रोकना। इसलिए किसके बीच में मिलेगा आपको इलियोसिकल कपाट?
किस किस के बीच में मिलेगा? इलियम और सीकम। इलियम किसका पार्ट है? स्मॉल इंटेस्टाइन का। सीकम किसका पार्ट है? लार्ज इंटेस्टाइन का। तो अगर आप इन ऑप्शंस को देखोगे तो छोटी आंत्र और बड़ी आंत्र के मध्य between small and large intestine, यानी कि डी पर आ गया आपका फाइव। और पाइलोरिक अवरोधन, अवरोधनी किसके बीच में होती है? स्टोमक का जो पोस्टीरियर पार्ट है वो किसमें खुलता है? ड्यूडेनम में। तो उनके बीच में कौन सा स्फिंक्टर होता है? पाइलोरिक स्फिंक्टर, ठीक है। और स्टोमक का जो पोस्टीरियर पार्ट होता है उसे कहते भी क्या है हम लोग? उसे कहते हैं हम लोग पाइलोरिक पार्ट। तो between duodenum and posterior stomach, तो यहां पर हम लोग लगा सकते हैं टू। तो सही मैचिंग हमारे सामने हो गई थ्री फोर वन फाइव टू। तो यहां पर सेलेक्ट करते हैं, थ्री टू आ गया, गलत हो गया। यहां पर देखिए यहां टू से स्टार्ट हो रहा है, गलत हो गया। Three four one five two, one five two, third option पे हमें सही आंसर मिल जाता है, इसलिए आंसर हो गया थर्ड ऑप्शन। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट। आपको स्टेटमेंट्स दे रखे हैं, उन्हें पढ़ना है, ठीक है। और क्या पहचानना है, कितने गलत हैं, रॉन्ग कितने हैं, ठीक है। रॉन्ग पहला पढ़ते हैं। Stomach store food for four to five hours, यानी कि जो आमाशय है भोजन को चार से पांच घंटे तक संचित रखता है या स्टोर कर रखता है। एनसीईआरटी की लाइन है, तो ये पूरी तरह से ये स्टेटमेंट आपका कैसा हो गया, ट्रू हो गया, यानी कि सही है। Food mixes thoroughly with the acidic intestinal juice, गलत बात हो गई। इंटेस्टाइनल जूस का पीएच एल्कलाइन होता है या क्षारीय होता है। जो जठर रस होता है या गैस्ट्रिक जूस होता है उसका पीएच एसिडिक होता है, इसलिए ये स्टेटमेंट आपका क्या हो गया, फॉल्स हो गया। सी पर आ जाइए, trypsinogen is activated by an enzyme enterogastrone secreted by intestinal mucosa. Enterogastrone नहीं होगा, यहां पर क्या आना चाहिए था, एंटेरोकाइनेज आना चाहिए था, पर क्या दे रखा है, एंटेरोगैस्ट्रॉन। तो ये वाला जो कथन है, ये वाला स्टेटमेंट है, ये भी क्या हो गया, false. Rennin is enzyme found in the gastric juice of infant which help the digestion of milk protein. अगर आप इसको इंग्लिश में रेफर करोगे तो रेनिन की स्पेलिंग में सिंगल एन आ रहा है, अगर सिंगल एन आएगा तो ये चला गया फिर एक्सक्रेटरी सिस्टम वाला रेनिन, और यहां वाला जो रेनिन आता है जो कि इन्फेंट्स में यानी कि शिशुओं में जो दूध की का जो प्रोटीन है उसका पाचन में जो मदद करने वाला एंजाइम है वो है rennin, R E double N I N. तो यहां सिंगल एन आ गया, इसलिए ये भी आपका स्टेटमेंट हो गया फॉल्स। तो इन चारों स्टेटमेंट्स में से एक सही है, तीन गलत है। पूछा क्या है, कितने गलत हैं, तो टोटल कितने गलत हैं, तीन गलत हैं, और तीन हमें कहां दे रखा है, चौथे ऑप्शन में दे रखा है, इसलिए बच्चों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ।
आ रहा है आपके समझ में? आगे चलें, चलिए। How many enzymes are secreted from the wall of intestine? आंत्र की भित्ति से कितने एंजाइम स्रावित होते हैं? देखिए आंत्र की भित्ति यानी कि इंटेस्टाइनल वॉल की जो ब्रश बॉर्डर सेल्स होती हैं वो एंजाइम्स को जब सीक्रेट करती हैं, और आंत्र की भित्ति में जो गॉबलेट सेल्स होती हैं वो म्यूकस को सीक्रेट करती हैं, तो इन सभी का जो सीक्रेशन है कॉमनली जाना जाता है इंटेस्टाइनल जूस के नाम से, जिसका दूसरा नाम है सक्कस एंटेरिकस। तो इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछा जा सकता था कि सक्कस एंटेरिकस में कौन-कौन से एंजाइम्स होते हैं। तो ध्यान से देखिए, सबसे पहले न्यूक्लिएज नहीं होता। न्यूक्लिएज जैसे कि डीएनए के लिए डीएनएज, आरएनए के लिए आरएनएज, ये केवल आपको पेनक्रियाटिक जूस में देखने को मिलेंगे, इंटेस्टाइनल जूस में देखने को नहीं मिलेगा। डाइपेप्टाइडेज, बिल्कुल डाइपेप्टाइडेजेस प्रेजेंट होते हैं, जैसे आगे एग्जांपल भी दे रखा है डाइपेप्टाइडेज का, माल्टेज जो कि माल्टोज का डाइजेशन करता है। स्टीएप्सिन, स्टीएप्सिन एक फैट डाइजेस्टिंग एंजाइम है जो कि पेनक्रियाटिक जूस में प्रेजेंट होता है, तो ये भी हो गया आपका गलत। सुक्रेज, ये भी एक डाइसैकेराइडेजेस है जो कि आपको किस में देखने को मिलेगा, इंटेस्टाइनल जूस में देखने को मिलेगा। लैक्टेज, ये भी एक, सॉरी, ये डाइपेप्टाइडेजेस है और ये माल्टेज, सुक्रेज ये डाइसैकेराइडेजेस है, ठीक है। ये डाइपेप्टाइड यानी कि जो अमीनो एसिड के दो ग्रुप हो गए उनका डाइजेशन करता है। माल्टेज और सुक्रेज कौन है, डाइसैकेराइडेजेस है। तो लैक्टेज भी डाइसैकेराइडेजेस है, ये भी इंटेस्टाइनल जूस में आपको देखने को मिलेगा। और जब न्यूक्लियस अपना काम करेगा तो जो न्यूक्लिक एसिड है वो टूट जाएगा किसमें, न्यूक्लियोटाइड्स में। उनको फर्दर डाइजेशन के लिए चाहिए आपको एंजाइम्स चाहिए न्यूक्लियोटाइडेज, और वो भी इंटेस्टाइनल जूस में प्रेजेंट होता है, तो बिल्कुल होता है। न्यूक्लियोटाइडेज के एक्शन से न्यूक्लियोटाइड टूटेगी न्यूक्लियोसाइड प्लस फॉस्फेट ग्रुप में, और न्यूक्लियोसाइड को तोड़ने के लिए फर्दर जो एंजाइम चाहिए न्यूक्लियोसाइडेज, वो भी आपको इंटेस्टाइनल जूस में देखने को मिलेगा। और लास्ट में इंटेस्टाइनल लाइपेज भी प्रेजेंट होता है, इसलिए ये भी आपको देखने को मिलेगा। तो कितने देखने को मिल रहे हैं अगर हम गिने, 1 2 3 4 5 6 7, तो टोटल कितने हो गए, 7। 7 हमें कहां दे रखा है, फोर्थ ऑप्शन में, इसी वजह से इसका आंसर हो गया फोर्थ ऑप्शन। चलें आगे, नेक्स्ट। ये देखिए, ये आपके सामने आप समझ ही गए होंगे इस तरह का ग्राफ कौन सा है। ये ग्राफ है आपका ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व यानी ऑक्सीजन वियोजन कर्व, जिसमें आपके दो एक्सिस हैं। ये तो हो गया आपका एक्स एक्सिस और ये हो गया वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस पर तो दे रखा है ऑक्सीजन का आंशिक दाब एम एम एच जी में, यानी कि पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन।
mmHg में, और वाई एक्सिस पे आपको दे रखा है हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन के साथ में प्रतिशत संतृप्तता, यानी कि percentage saturation of haemoglobin with oxygen. इसकी जो नॉर्मल शेप होती है वो होती है सिग्मोइड। अब ये जो कर्व है ये दो तरह, दो जगह शिफ्ट हो सकता है। अगर ये एक्स एक्सिस की तरफ झुकने लगे तो इसको हम कहते हैं राइट शिफ्ट, और ये वाई एक्सिस की तरफ झुकने लगे तो इसे हम कहते हैं लेफ्ट शिफ्ट। ठीक है, अब ध्यान से समझना, राइट शिफ्ट में ये नीचे गिर रहा है, लेफ्ट शिफ्ट में ये ऊपर उठ रहा है। उठाने का काम, ठीक है, आपको आगे बढ़ाने का काम दोस्त करते हैं और नीचे गिराने का काम दुश्मन करते हैं। यानी दोस्त वो जो ये चाहते हैं कि ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन आपस में रिएक्ट करके ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाए, यानी कि वो फैक्टर्स जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन के बनने को प्रमोट करते हैं वो है फ्रेंड फैक्टर्स। वो हमेशा वाई की तरफ ले जाएंगे, लेफ्ट शिफ्ट करवाएंगे। और जो एनिमी फैक्टर्स हैं जो ये चाहते हैं कि ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन का तलाक हो जाए, वो टूट जाए, वो हमेशा नीचे गिराएंगे क्योंकि वो दुश्मन है, एनिमी फैक्टर्स। तो ध्यान रखिएगा, जो दुश्मन है वो नीचे खींचते हैं और जो दोस्त हैं वो ऊपर की तरफ खींचते हैं। यहां से आपसे पूछा है कि ये राइट शिफ्ट का कर्व दे रखा है तो कौन से फैक्टर्स हैं जो राइट शिफ्टिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तो राइट शिफ्टिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल वाले हैं आपके एनिमी फैक्टर्स। ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? राइट शिफ्ट के लिए। और फ्रेंड फैक्टर्स किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे? लेफ्ट शिफ्ट के लिए। अब एनिमी फैक्टर्स कौन है जो क्या प्रमोट करते हैं? एनिमी फैक्टर्स क्या प्रमोट करते हैं? प्रमोट, एनिमी फैक्टर्स प्रमोट करते हैं डिसोसिएशन। ठीक है, अब होते कौन-कौन से हैं एनिमी फैक्टर्स, तो इनकी मैं बात करूं तो एनिमी फैक्टर्स में अगर ऑक्सीजन का खुद का पार्शियल प्रेशर यदि कम है तो ये एनिमी फैक्टर के अंदर आ जाएगा। CO2 का पार्शियल प्रेशर यदि ज्यादा है तो ये एनिमी फैक्टर के अंदर आ जाएगा। H plus ion की कंसंट्रेशन ज्यादा है तो ये एनिमी फैक्टर के अंदर आ जाएगा। टेम्परेचर यदि ज्यादा है तो ये एनिमी फैक्टर में आ जाएगा। पीएच यदि कम है तो ये एनिमी फैक्टर में आ जाएगा। ये सारे वो फैक्टर्स हैं जो किसको प्रमोट करते हैं, जो प्रमोट करते हैं डिसोसिएशन को, यानी कि ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन के टूटने को ये सारे के सारे फैक्टर्स क्या करते हैं, प्रमोट करते हैं। तो अब अगर हमें इनमें से छांटना है तो पहला ऑप्शन, पहला देखिए ए, निम्न PO2 तथा उच्च PCO2, low PO2 and high PCO2।
यानी ऑक्सीजन का कम होना और किसका ज्यादा होना, CO2 का ज्यादा होना। तो ये फैक्टर कहां की तरफ रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा, राइट शिफ्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाएगा, तो सही हो गया। हाई टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर वापस राइट शिफ्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल हो गया, तो ये ठीक हो गया। लो PCO2, PCO2 का कम होना तो फ्रेंड फैक्टर की कैटेगरी में आ गया, ये तो लेफ्ट में ले जाएगा, इसलिए ये नहीं होगा। High H plus ion concentration, ये भी राइट की तरफ शिफ्ट करेगा, इसलिए ये हो गया। तो कितने हैं, वन, टू और थ्री, यानी कि तीन फैक्टर्स वो दे रखे हैं जो कहां ले जाएंगे, राइट की तरफ ले जाएंगे, और तीन हमें कहां दे रखा है, थर्ड ऑप्शन में दे रखा है, इसी वजह से इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, option number third is the correct answer. आगे चलते हैं, फिर से आपके सामने स्टेटमेंट्स दे रखे हैं, आपको पहचानना है कि कौन से स्टेटमेंट सही हैं। देखिए, chest expands because air enters into the lungs, छाती फैलती है क्योंकि हवा फेफड़ों में प्रवेश करती है। नहीं, उल्टा हो गया, यानी कि जब चेस्ट एक्सपेंड होता है तो अंदर का प्रेशर लंग्स का एटमॉस्फेयर की तुलना में कम हो जाता है, इसलिए हवा अंदर आती है। ये क्या बोल रहा है कि हवा अंदर आ रही है इसलिए छाती फैल रही है, तो ये हो गया गलत। सेकंड पढ़िए, air enters into the lungs because chest expand, वायु फेफड़ों में प्रवेश करती है क्योंकि छाती फैलती है। बिल्कुल सही बात है, जब चेस्ट एक्सपेंड होगा, थोरेसिक कैविटी एक्सपेंड होगी, तो लंग्स की वॉल्यूम भी बढ़ेगी, प्रेशर घटेगा, इसलिए हवा अंदर आएगी, तो ये बात हो गई सही। मसल्स जो है डायफ्राम की वो कॉन्ट्रैक्ट होती हैं क्योंकि हवा अंदर आती है। नहीं, डायफ्राम की मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है इस वजह से वॉल्यूम बढ़ती है और इस वजह से हवा अंदर आती है, तो ये भी हो गया गलत। एक हेल्दी इंसान जो है उसकी जो ब्रीथिंग रेट है वो 12 से 16 मिनट होती है, तो ये हो गया फिर से सही। तो दो सही हैं, दो गलत हैं। आपसे पूछा क्या है कि सत्य कौन से हैं, करेक्ट कौन से हैं, तो करेक्ट है आपके दो स्टेटमेंट, वन और फोर्थ, और वो आपको दे रखा है थर्ड ऑप्शन में, इसलिए आंसर हो गया आपका थर्ड ऑप्शन। ठीक है, आगे चलिए। अब आपको यहां पर कुछ स्ट्रक्चर्स दे रखे हैं या लेबल्स मान लीजिए या उनको स्ट्रक्चर्स मान लीजिए, ठीक है। अब इनको सीक्वेंस के हिसाब से आपको अरेंज करना है। ये स्ट्रक्चर्स जो है वो आपके रेस्पिरेटरी यानी कि जो पूरा आपका पाथवे है उसकी स्ट्रक्चर्स हैं। जैसे कि देखिए रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स यानी कि श्वसन ब्रोंकियोल, तृतीयक श्वसनी, द्वितीयक श्वसनी, प्राथमिक श्वसनी। तो जैसे ही ट्रैकिया आता है टी फाइव लेवल पर वो दो ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है। वो हो गई आपकी प्राइमरी ब्रोंकाई, वो अंदर जाके सेकेंडरी ब्रोंकाई में टूटती है, फिर वो टर्शरी में टूटती है और एंडिंग में जाके आपको ब्रोंकियोल्स मिलेंगे। तो सबसे पहले कौन सी स्ट्रक्चर होगी? Primary bronchi. Primary bronchi किस में टूटेगी? सेकेंडरी ब्रोंकाई में, यानी कि सी। फिर वो किस में टूटेगी? टर्शरी ब्रोंकाई यानी कि बी, और फिर वो फाइनली किस में टूटेगी? ब्रोंकियोल्स में, यानी कि ए। तो सही सीक्वेंस जो है वो है डी सी बी ए, और डी सी बी ए आपको सेकंड ऑप्शन में दे रखा है, इसी वजह से आपका सही आंसर यहां पर हो गया सेकंड ऑप्शन। आगे चलते हैं। अब यहां पर आपको एक आंशिक दाब की यानी कि पार्शियल प्रेशर की एक टेबल दे रखी है, तो आपको वो डाटा याद होना चाहिए। जैसे इसको पहले डाटा को आप फिलअप कीजिए। CO2 का एल्वियोलाई में पार्शियल प्रेशर होता है 40 mmHg। फिर CO2 का ऑक्सीजनेटेड ब्लड में भी पार्शियल प्रेशर होता है 40 mmHg। Oxygen पे आ जाओ, ऑक्सीजन का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में पार्शियल प्रेशर होता है 40 mmHg, और ऑक्सीजन का जो टिश्यू में पार्शियल प्रेशर होता है वो भी कितना होता है 40 mmHg। तो लगभग ये सारे 40 40 के डाटा है, तो इसीलिए अब जिस ऑप्शन में सारे 40 है वो आपका आंसर है, ऐसा आपका सेकंड ऑप्शन में दे रखा है, इसी वजह से आपका आंसर हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। ठीक है, आगे चले, चलिए अब इनकरेक्ट मैच पता लगाना है आपको। प्रवाह आयतन ESV minus EDV। देखिए ESV जो है ये हो गया आपका एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम, और जो EDV है ये हो गया एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। आप इसको हिंदी में भी समझ सकते हैं, यानी कि सिस्टोल का मतलब हो गया प्राकुंचन, यानी कि जब सिस्टोल होता है उसके एंड में जो वॉल्यूम बची, जो ब्लड बचा वेंट्रिकल के अंदर, वो हो गया ESV। अलग अलग वेंट्रिकल में, लेफ्ट में अलग, राइट में अलग। ऐसे ही डायस्टोल जब खत्म हो रहा है उसके एंडिंग में जो ब्लड है वेंट्रिकल में वो हो गया EDV। तो देखिए स्ट्रोक वॉल्यूम क्या चीज होती है, जब डायस्टोल का एंड होता है तो हर वेंट्रिकल में जो ब्लड भरा रहता है वो होता है 120 ml। ऐसे मान लीजिए कि आपने मोटर ऑन करी और आपकी टंकी भरती पानी की, तो अब डायस्टोल में वेंट्रिकल पूरी तरह से भर चुकी है, सेमिलूनर वॉल्व्स बंद है, अब वो खुलेंगे, खुलेंगे तो वो ब्लड किन में पंप हो जाएगा, अपनी साइड की जो आर्टरीज हैं उनमें, इधर की तरफ महाधमनी या अओर्टा में, इधर की तरफ पल्मोनरी आर्टरी में। यानी कि आपने नल खोल दिया, बाल्टी भर ली, टंकी खाली हो गई। खाली होने के बाद अब जितना ब्लड बचा वो किसके एंड में बचेगा, सिस्टोल के एंड में, तो वो हो गई आपकी ESV। ESV जो होती है वो होती है 50 ml।
तो बताओ कि कितना पानी आपने बाल्टी भरने में काम में ले लिया? टंकी फुल भरी हुई थी और अब खाली होने के बाद उसमें जितना पानी है दोनों को माइनस कर दूंगा तो वो अमाउंट आ जाएगा जितना पानी आपने नहाने में काम में ले लिया या बाल्टी भरने में काम में ले लिया। यानी कि जब डायस्टोल के एंड में वेंट्रिकल फुल भरी हुई थी उसको मैं माइनस कर दूं, सिस्टोल के एंड में अब जितना ब्लड बचा तो आपके सामने वो ब्लड आ जाएगा जो अपने साइड की आर्टरी में वेंट्रिकल ने पंप कर दिया एक बीट में। और वो जो ब्लड एक बीट में वेंट्रिकल अपने साइड की आर्टरी में पंप करती है उसे ही हम कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। तो स्ट्रोक वॉल्यूम का जो फॉर्मूला यहां बनेगा वो बनेगा EDV minus ESV equals to SV। EDV कितनी है 120 ml और ESV normally कितनी मानते हैं हम 50 ml। तो यहां आंसर आ जाएगा स्ट्रोक वॉल्यूम का कितना 70 ml। पर अगर आप इसको गौर से दे रखो, देखोगे तो यहां उल्टा दे दिया, ESV में से EDV minus करवा रहा है, इसलिए यही आपका इनकरेक्ट मैच हो गया और आंसर भी आपका हो गया 1। फिर भी आगे के ऑप्शंस को पढ़ते हैं। इंसान का हार्ट मायोजेनिक होता है, मायोजनित है, यानी कि जो इंपल्सेस होती हैं वो हार्ट के खुद के अंदर जनरेट होती हैं नोडल टिश्यू में। पेसमेकर एस नोड के नाम से जाना जाता है। और ध्यान से समझिएगा एडिशनल इंफॉर्मेशन के तौर पे, जब ऐसे नोड से इंपल्स का कंडक्शन होता है बंडल ऑफ his से होते हुए पुरकिंजे फाइबर्स के द्वारा वेंट्रिकल मस्कुलेचर में, <coughs> तो जो सबसे तेज स्पीड होती है वो होती है बंडल ऑफ his में और सबसे धीमे स्पीड होती है एवी नोड में। तो ये स्टेटमेंट भी सही है। गलत क्या है? ESV minus EDV होना क्या चाहिए था? EDV minus ESV। तो आंसर हो गया फर्स्ट। आगे नेक्स्ट देखिए, ग्लोबुलिन और एल्बुमिन का रेशियो पूछ रहा है। एल्बुमिन का रेशियो होता है 4, देखिए ऐसे लिख देता हूं, एल्बुमिन रेशियो ग्लोबुलिन, तो एल्बुमिन होता है 4 और ग्लोबुलिन मानते हैं 2। एल्बुमिन ग्लोबुलिन का रेशियो हो गया 2 रेशियो 1। पर इसने क्या पूछा है? ग्लोबुलिन और एल्बुलिन का, तो इसको उल्टा कर देंगे तो कितना आ जाएगा 1 रेशियो 2। तो 1 रेशियो 2 हमें फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है, इसलिए टेंथ का आंसर जो है वो हो गया आपका फर्स्ट ऑप्शन। आगे चलते हैं। Select the incorrect with respect to joint diastole. संयुक्त अनुशिथिलन के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? जॉइंट डायस्टोल यानी कि वो टाइम जब हार्ट के सारे चैम्बर रिलैक्स स्टेट में रहते हैं, कंप्लीट रिलैक्सेशन रहता है, वो क्या कहलाता है? संयुक्त अनुशिथिलन या जॉइंट डायस्टोल। इस दौरान आपके कस्पिड वॉल्व खुले रहते हैं और सेमिलुनर वॉल्व बंद रहते हैं। ब्लड जो होता है वो एट्रियम से होता हुआ सीधे वेंट्रिकल्स में आता है और इस दौरान ही वेंट्रिकल्स मैक्सिममली भरती है, 70% वेंट्रिकल इस दौरान भर जाती है। अब देखते हैं, all heart chamber in relax state, बिल्कुल सही बात है, रिलैक्स स्टेट में रहते हैं, सही बात हो गई। 30% of blood flows in ventricle from atria during joint diastole, नहीं, 30% तो एट्रिया के सिस्टोल में फ्लो करता है, उसके संकुचन में फ्लो करता है। यहां कितना दे रखा है, ये बता रहा है जॉइंट डायस्टोल में 30, जॉइंट में 70 करता है, तो ये हो गया गलत, और गलत ही हमें छांटना है, इसलिए आंसर हो गया सेकंड। फिर भी आगे बढ़ते हैं, एस एल वी बंद रहते हैं, एस एल वी का मतलब हो गया सेमी लूनर वॉल, यानी कि अर्ध चंद्राकार कपाट बिल्कुल बंद रहते हैं, तो ये बात भी सही हो गई। मिट्रल वॉल और ट्राइकस्पिड वॉल यानी बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड खुले रहते हैं। मैंने बताया था ना आपको, एवी वॉल यानी एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल जो आलिंद निलय कपाट है वो खुले रहते हैं, तो ये बात भी सही हो गई। तो गलत क्या हो गया, सेकंड ऑप्शन, और गलत ही पहचानना था इसलिए आंसर भी सेकंड चला गया। आगे चलिए, एक फिगर दे रखा है, करेक्ट मैचिंग आपको बतानी है कि कहां पर क्या सही दे रखा है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि ऐसे क्वेश्चंस में अगर आप इनकी लेबलिंग करोगे फिर ऑप्शन मिलाओगे तो टाइम वेस्ट होगा, सीधे ऑप्शन से लेबल मिलाओ। वन पर बता रहा है आर्टरी, आप लोग जानते हैं ये डबल सर्कुलेशन का डायग्राम है। वन पर आर्टरी नहीं है, वन पर तो क्या आना चाहिए, वेना केवा, तो ये हो गया गलत। सेकंड पे बता रहा है पल्मोनरी वेन, सेकंड ये रहा, सेकंड पे पल्मोनरी वेन नहीं होती, क्या होनी चाहिए, ओर्टा, तो ये भी हो गया गलत। थर्ड पे बता रहा है पल्मोनरी आर्टरी, हार्ट से लंग्स में लेके जा रही है, तो बिल्कुल सही बात है, ये हो गई पल्मोनरी आर्टरी यानी कि फुफ्फुसीय धमनी, ये बिल्कुल सही है, आंसर भी यही हो रहा है थर्ड। फोर्थ पे वेना केवा बता रहा है, नहीं वेना केवा नहीं है, ये तो क्या हो गई आपकी पल्मोनरी वेन जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ला रही है, तो ये भी हो गया गलत। तो सही मैचिंग कौन सा हुआ, थर्ड ऑप्शन। आगे चलिए, फिर से आपको मैचिंग करनी है, करेक्ट ऑप्शन पहचानना है। वेरी हाई ब्लड प्रेशर, अत्याधिक रक्तदाब, तो जब बहुत ज्यादा ब्लड प्रेशर होता है तो जो हमारे शरीर के अंग हैं, मस्तिष्क और किडनी, इन पर प्रभाव पड़ता है, तो ए के सामने आना चाहिए फर्स्ट। हृदय घात यानी कार्डिक अरेस्ट, जब हार्ट के अंदर इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जीरो हो जाए, ईसीजी पर जीरो डिफ्लेक्शन देखने को मिले, तो ये स्टेट आपकी कहलाती है कार्डिक अरेस्ट कहलाती है। जो पी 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 आती है ईसीजी में wave, zero wave zero deflection, यानी कि हार्ट में कोई भी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी नहीं हो रही, मतलब पर्सन किस में चला गया, कार्डिक अरेस्ट में। तो कार्डिक अरेस्ट में क्या आना चाहिए, हार्ट ने धड़कना बंद कर दिया, हृदय धड़कनों का बंद होना, यानी कि फिफ्थ, यानी कि Fifth. Heart attack, heart attack में हार्ट की जो मसल्स होती है वो एकदम से डैमेज हो जाती हैं क्योंकि प्रॉपर ऑक्सीजन उन्हें नहीं मिलता, इंफ्रैक्शन हो जाता है जिसे मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन भी कह, कहते हैं। तो सी में आना चाहिए आपका हृदय पेशियों का अचानक से क्षतिग्रस्त हो जाना, यानी कि फोर्थ। हृदय शूल, एंजाइना, एंजाइना का मतलब क्या होता है, जो सीवियर पेन होता है हार्ट अटैक के दौरान पेक्टोरल वाली ग्रिडल के अंदर, वो आपका कहलाता है एंजाइना पेक्टोरिस। तो हृदय शूल का मतलब तीव्र सीने में दर्द, यानी यहां आना चाहिए सेकंड। और एथेरोस्क्लेरोसिस, कैल्शियम, कोलेस्ट्रॉल, फैट, इनका डिपोजिशन जो कहलाएगा, ये कोलेस्ट्रॉल है, मिसप्रिंटिंग हो गया ये, तो इनका जो डिपोजिशन है आर्टरीज के अंदर, खासतौर पे कोरोनरी आर्टरी के अंदर, ये कहलाएगा आपका एथेरोस्क्लेरोसिस। तो ई में आना चाहिए आपका थर्ड। तो सही हो गया वन फाइव फोर टू थ्री। आप देखिए पहले में वन फोर आ गया, गलत है, वन फाइव फोर यहां पर थर्ड आ गया, गलत हो गया, one five four two three, one five four two three third option में है, इसलिए आंसर हो गया थर्ड ऑप्शन। आगे चलिए, select the correct statement with respect to locomotion. अब ये लोकोमोशन के रिलेटेड क्वेश्चंस आ गए। वर्टिब्रल कॉलम है टेन थोरेसिक वर्टिब्री, कशेरुक दंड में दस वक्षीय कशेरुका होती है, नहीं बारह होती है। सी सेवन टी ट्वेल्व, याद आया फॉर्मूला, तो गलत हो गया। चलिए, जॉइंट जो है वर्टिब्री के बीच में फाइब्रस नहीं कार्टिलेजिनस जॉइंट होता है, उपास्थिल संधि होती है, इसलिए ये भी हो गया गलत। ईस्ट्रोजन का कम होना जो ओल्ड लेडीज होती है उनमें ऑस्टियोपोरोसिस का कारण बनता है, ना कि प्रोजेस्ट्रॉन का, गलत। यूरिक एसिड जब जमा होने लगता है जॉइंट में तो उनके अंदर उनका शोथ हो जाता है जॉइंट्स का, जो बीमारी कहलाती है गाउट। तो फोर्थ स्टेटमेंट यहां पर सही हो गया, आपसे पूछा भी सही था, इसी वजह से यहां पर आपका आंसर क्या गया फोर्थ। आगे चलते हैं, which of the following joint would not allow any movement, निम्नलिखित में से कौन सी संधि किसी भी प्रकार की गति की अनुमति नहीं देती? तो देखिए बिल्कुल मूवमेंट ना हो तो रेशे में संधि यानी फाइब्रस जॉइंट, हल्का फुल्का मूवमेंट हो कार्टिलेजिनस जॉइंट, और अच्छा खासा मूवमेंट हो साइनोवियल जॉइंट। ये कह रहा है कि बिल्कुल मूवमेंट नहीं हो रहा तो आंसर चला जाएगा रेशीय जोड़ यानी कि फाइब्रस संधि, तो आंसर चला गया थर्ड ऑप्शन। आगे चलिए, ये बिल्कुल मैचिंग है एनसीईआरटी का डायग्राम से, जब आप लोग इसकी मैचिंग करेंगे तो फर्स्ट ऑप्शन आपको एग्जैक्टली में सही तरह से मैच करवाएगा। मैं वापस इसमें लिखूंगा, इससे अच्छा है कि आप एक बार इसको एनसीईआरटी से कंसिडर कर ले। ए हो गया इलियम, बी हो गया ईशियम, सी हो गया प्यूबिस, डी हो गया सैक्रम, ई कॉक्सल बोन कहलाएगी, और फाइनली यही हमसे पूछा है A B C D E. तो सही मैचिंग फर्स्ट ऑप्शन में है, इसलिए आंसर इसमें चला जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। ये मैचिंग का क्वेश्चन है, इसमें कोई कॉन्सेप्ट है नहीं। आप डायग्राम देखिए एनसीईआरटी का और मैचिंग कीजिए, सिंपल सी बात है। ये वाला मैचिंग अगर हम लोग देखें तो फिर से वही बात जो मैंने अभी आपको बताई, कार्टिलेजिनस जॉइंट यानी उपास्थि युक्त जोड़ जो है इसमें सीमित गति होती है, होती तो है पर सीमित होती है, यानी कि ए के सामने आना चाहिए थर्ड। फाइब्रस जॉइंट में किसी भी प्रकार का मूवमेंट नहीं होता, यानी बी के सामने आना चाहिए फर्स्ट। साइनोवियल में पर्याप्त गति यानी कंसिडरेबल मूवमेंट होता है, यानी यहां आना चाहिए सेकंड। तो सही मैचिंग हो गई थ्री वन टू। तो आप देखिए थ्री यहां तो दे नहीं रखा तो गलत हो गया, यहां नहीं दे रखा तो गलत हो गया, थ्री वन टू यहां सही दे रखा है, इसी वजह से आंसर आ जाएगा थर्ड ऑप्शन। आगे चलते हैं, अब एक्सक्रीटरी सिस्टम के क्वेश्चंस आ गए हैं। देखिए, kidney are situated between tenth thoracic and third lumbar vertebrae. वृक्क दसवीं वक्षीय तथा तीसरी कटी नहीं, दसवीं नहीं, टी बारह से एल थ्री के बीच में किडनी लोकेटेड होती है, तो ये हो गया गलत। रीनल पेल्विस वाले रीजन में बता रहा है कि पीसीटी, डीसीटी, मेल्फीजन बॉडी पाई जाती है, तो सरासर गलत हो गया। रीनल पेल्विस तो एक, एक ऐसी स्ट्रक्चर है, एक तरह की मतलब कि कीप की जैसी संरचना है जहां से यूरेटर के तौर पर वो पेल्विस वाला रीजन बाहर निकलता है, तो ये भी सरासर हो गया गलत। इंसान पच्चीस से तीस ग्राम यूरिया का उत्सर्जन करता है, बिल्कुल सही बात है, ये हो गया सही। Blood of renal way vein possesses more urea than blood of renal artery. वृक्क शिरा के रुधिर में यूरिया की मात्रा वृक्क धमनी से अधिक होती है, गलत बात हो गई। धमनी ब्लड जो ला रही है, ठीक है, धमनी जो ब्लड ला रही है उसमें यूरिया ज्यादा है क्योंकि वो बॉडी का यूरिया ला रही है, और एक बार अगर वो जब किडनी में जाएगा तो किडनी उसमें से यूरिया अलग कर देगी, उसे यूरिन में डाल देगी, तो वेन जो ब्लड ले जाएगी किडनी में से उसमें यूरिया की मात्रा कम होगी, इसीलिए ये भी हो गया गलत। तो सही क्या हुआ, थर्ड ऑप्शन। आंसर भी क्या चला गया, थर्ड, क्योंकि पूछा भी क्या है आपसे, करेक्ट यानी कि सही कथन, यानी कि करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, ठीक है। नेक्स्ट, रीएब्जॉर्प्शन किसमें मिनिमम होता है? तो रीएब्जॉर्प्शन के मिनिमम की हम लोग बात करें तो जो असेंडिंग आर्म होती है हेनले लूप की, उसमें रीएब्जॉर्प्शन क्या होता है, मिनिमम होता है, इसीलिए आंसर यहां पर भी क्या चला जाएगा, थर्ड ऑप्शन। तो सही आंसर क्या हो गया इसमें, थर्ड। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following statement is oblique R are incorrect regarding the collecting duct? निम्नलिखित में से कौन से कथन संग्रह नलिका के संबंध में गलत है? कलेक्टिंग डक्ट की बात कर रहा है। देखिए कलेक्टिंग डक्ट को अगर आप लोग देखोगे तो वो कॉर्टेक्स से मेडुला तक एक्सटेंड होती है। तो पहला जो स्टेटमेंट है वो सही है कलेक्टिंग डक्ट के लिए, तो ये मान लिया हमने ट्रू।
Large amount of water could be absorbed by it to produce concentrated urine, यानी कि जो सांद्र मूत्र है उसके निर्माण के लिए एक बहुत अच्छी मात्रा में कलेक्टिंग डक्ट जल का अवशोषण कर लेती है, क्योंकि एडीएच हार्मोन आ जाता है। तो ये बात भी हो गई आपकी सही हो गई। Small amount of urea diffuses into it from medulla to keep it the osmolarity. इसमें मध्यांश से परासरणता को बनाए रखने के लिए कम मात्रा में यूरिया विस्तृत होता है। नहीं, उल्टा हो गया। कलेक्टिंग डक्ट से कुछ यूरिया मध्यांश में आता है ताकि वहां की ऑस्मोलरिटी मेंटेन हो जाए, तो ये कलेक्टिंग डक्ट के लिए हो गया false. It play role to maintain pH ionic balance of blood by the selective secretion of H plus and K plus ion. तो ये बात फिर से कलेक्टिंग डक्ट के लिए सही हो गई। पूछा क्या है कि कौन सा गलत है, तो अगर आप लोग देखोगे तो केवल तीसरा स्टेटमेंट जो है वो कलेक्टिंग डक्ट के लिए, संग्रह नलिका के लिए गलत है। तो आंसर हमारा हो गया सेकंड ऑप्शन, क्योंकि थर्ड कहां दे रखा है, आपके सेकंड ऑप्शन में दे रखा है, तो आंसर हो गया आपका यहां पर सेकंड ऑप्शन। आगे चलिए फिर, in which of the following organisms its excretory structure are not correctly matched, सही मैच नहीं है। एम्फिऑक्सस सिफेलोकॉर्डेटा का मेंबर है और उसमें प्रोटोनेफ्रीडिया प्रेजेंट होते हैं, प्योरली एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, तो पहली वाली बात तो हो गई सही। इंसानों के अंदर किडनी जो है वो एक एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, तो ये वाली बात भी हो गई सही। कॉकरोच में मेल्फिजियन नलिकाएं, मेल्फिजियन ट्यूब्यूल है ना कि बॉडी। मेल्फिजियन बॉडी तो क्या हो गई आपकी, बोमन कैप्सूल प्लस ग्लोमेरुलस हो गई, इसलिए थर्ड ऑप्शन हो गया फॉल्स यानी कि गलत। प्रॉन में एंटीनरी ग्लैंड या ग्रीन ग्लैंड जो है वो एक्सक्रीटरी ऑर्गन के तौर पर जाना जाता है, इसलिए ये बात हो गई सही। तो पूछा क्या है आपसे, ढंग से मेल नहीं खाती, नॉट करेक्टली मैच पूछा है, तो भैया थर्ड वाली मेल नहीं खाती, इसलिए आंसर हो गया यहां पर थर्ड ऑप्शन। चले आगे, choose the correct statement regarding anti diuretic hormone. ADH hormone के लिए सही कथन का चयन कीजिए। तो देखो एडीएच हार्मोन वैसोडाइलेशन को प्रमोट करता है, पहला स्टेटमेंट ये कह रहा है वाहिकाओं को फैलाता है, नहीं, वैसोप्रेसिन कॉन्ट्रैक्ट करने का काम करता है, इसलिए ये वाली बात हो गई गलत, क्योंकि इसमें फैलाने की बात कर रहा है। Promote uptake of sodium from PCT and DCT, नहीं नहीं नहीं, इसका काम तो ब्लड, इसका काम तो वाटर का रीएब्जॉर्प्शन बढ़ाना है, जल का पुनरावशोषण बढ़ाना है, इसका सोडियम से कोई लेना देना नहीं है, इसलिए सेकंड स्टेटमेंट भी हो गया गलत। Produce by the posterior lobe of pituitary gland, देखिए पोस्टीरियर लोब से ये रिलीज होता है, बनाता तो कौन है, हाइपोथैलेमस, इसलिए तीसरी बात भी हो गई गलत। ये संग्रह वाहिका तथा डीसीटी की जल के लिए पारगम्यता को बढ़ाता है, प्रमोट करता है परमिएबिलिटी को, कलेक्टिंग डक्ट और डीसीटी की पानी के लिए, बिल्कुल सही बात है, वहां पे एक्वापोरिन्स को खोल देता है। तो सही स्टेटमेंट यहां पर एडीएच हार्मोन के लिए दे रखा है फोर्थ ऑप्शन, इसलिए हमारा आंसर यहां पर चला जाएगा फोर्थ ऑप्शन। आगे चलते हैं। Select the correct option regarding secretion of hormones from pituitary gland. Piyush ग्रंथि से स्रावित होने वाले हार्मोन्स के से संबंधित सही विकल्प का चयन कीजिए। तो पीयूष ग्रंथि के यहाँ पर तीन पार्ट दे रखे हैं, pars distalis anterior pituitary, pars intermedia यानी कि जो मध्य भाग है, पार्स नर्वोसा यानी कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी। सही ऑप्शन आपको छांटना है। तो देखो पार्स डिस्टेलिस से टीएसएच बिल्कुल निकलता है, टीएसएच है ना, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। अब यहाँ पे इंसान नहीं बताया, कॉमन पूछा है, तो अब हम जानते हैं कि बाकी के जो है एनिमल्स उनमें मिडिल लोब भी क्या बनाता है, एमएसएच हार्मोन बनाता है। हालांकि इंसानों में नहीं बनाता, पर बाकी में एमएसएच यानी मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन कौन बनाता है, मिडिल लोब बनाता है। तो ये वाली मैचिंग भी यहाँ पर सही हो गई। और नर्वोसा में सीक्रेशन की बात पूछी है ना, सीक्रेशन से यानी कि यहाँ प्रोडक्शन की तो पूछी भी नहीं है, तो स्त्राव की बात करें तो पार्स नर्वोसा यानी जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी है वहां से कौन रिलीज होता है, एडीएच हार्मोन। तो ये मैचिंग भी यहाँ पर सही हो गई। तीनों मैचिंग यहाँ सही हो रही है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। फिर भी बाकी पढ़ लेते हैं। इसमें डिस्टेलिस से एमएसएच निकलवा दिया, टीएसएच यहां से निकलवा दिया, गलत हो गया। यहाँ टीएसएच निकलवाया, सही बात है, पर एडीएच मिडल से निकलवा दिया, गलत हो गया। यहाँ एमएसएच निकलवा दिया डिस्टेलिस से, गलत हो गया, और एडीएच निकलवा दिया, इसलिए गलत हो गया। तो सही मैचिंग जो है वो हमें कहां मिली, फर्स्ट ऑप्शन में। आगे चलो। Which of the following hypophyseal hormone stimulate the production of progesterone? Hypophyseal hormone यानी हाइपोथैलेमस से आने वाला हार्मोन जो प्रोजेस्ट्रॉन के प्रमोशन, प्रोजेस्ट्रॉन के सिक्रेशन को प्रमोट करे। तो हाइपोफिशियल हार्मोन प्रोजेस्ट्रॉन की बात कर रहा है, तो यानी कि कहीं ना कहीं बात यहां पर हो रही है गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन की, ठीक है। गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन यानी कि जो जीएनआरएच है, जीएनआरएच एक हाइपोफिशियल हार्मोन है, और जीएन हाइप जो है जीएनआरएच जो है गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, ये यहाँ पर सीधे तौर पे कहीं पे भी ऑप्शन में नहीं दे रखा। ये पूछ रहा है कि कौन सा हाइपोफिशियल हार्मोन प्रोजेस्ट्रॉन के उत्पादन को प्रेरित करता है। तो जीएनआरएच एक हाइपोफिशियल हार्मोन हो गया, पर जीएनआरएच की वजह से कौन स्टिमुलेट होते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी से, गोनेडोट्रोपिन, जिनमें कौन हो गए एफएसएच और कौन हो गया एलएच, ये दो हो गए, ठीक है। अब आपको सीधे तौर पर ये मान लो कि इस क्वेश्चन में कोई, जैसे मान लो कि गड़बड़ है, ऐसे क्वेश्चन NEET में कई बार आते हैं जिसमें हमें लगता है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। अब आपको सही ऑप्शन तक पहुंचना है, यहाँ पर सीधे तौर पर जीएनआरएच नहीं दे रखा, तो आप लोग जानते हो जीएनआरएच की वजह से एफएसएच और एलएच निकलते हैं, और एलएच की वजह से ओव्यूलेशन होता है और ओव्यूलेशन के कारण जो ओवरी के अंदर जो एक तरह से फूटी हुई ग्रेफियन पुट्टिका है, ग्रेफियन फॉलिकल है, वो किसमें बदल जाती है? कॉर्पस ल्यूटियम में। और कॉर्पस ल्यूटियम से कौन निकलता है? प्रोजेस्ट्रॉन। तो कहीं ना कहीं प्रोजेस्ट्रॉन के सिक्रेशन के अंदर किसका रोल हो गया? एलएच का। और एलएच किसकी वजह से निकल रहा है? जीएनआरएच की वजह से। जीएनआरएच ऑप्शन में नहीं दे रखा तो आप फिर क्या आंसर लगाएँगे? तो सही मैचिंग के लिए, एकदम करेक्ट मैचिंग के लिए हम आंसर लगा सकते हैं सेकंड ऑप्शन, यानी कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। इसलिए हमारा यहाँ पर आंसर हो जाता है, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है सेकंड ऑप्शन। आगे चलिए, select the incorrect statement related to PTH. PTH के संबंध में गलत कथन को चुनिए। तो देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है कि ब्लड में कैल्शियम लेवल को बढ़ाता है, बिल्कुल सही बात है, पीटीएच बढ़ाता है, ये बात तो सही होगी। इनकरेक्ट बताना है। बोन रिसॉर्प्शन यानी कि अस्थि के विकैल्सीकरण को बढ़ाता है, तो ये बात भी सही होगी। इसकी जो एक्सेस है उसके कारण हड्डियाँ कमजोर होती है, बिल्कुल अगर पीटीएच अधिक मात्रा में निकलेगा तो ज्यादा बोन रिसॉर्प्शन होगा, बोन से कैल्शियम ज्यादा बाहर आएगा और बोन फ्रेजाइल हो जाएगी, वीक हो जाएगी, उनके फ्रैक्चर के चांसेस भी बढ़ जाएँगे। तो ये वाला स्टेटमेंट भी सही हो गया। It's access यानी कि इसकी अधिकता यानी इसकी एक्सेस ब्लड कैल्शियम को घटाती है, ये बात एकदम गलत हो गई। इसकी अगर एक्सेस है तो वो ब्लड कैल्शियम को बढ़ाएगी ना कि घटाएगी, इसलिए ये गलत हो गया। पूछा भी इनकरेक्ट है, इसलिए 25 में आपका जो सही आंसर मिल गया आपको वो मिल गया फोर्थ ऑप्शन में। आगे चलते हैं, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 26 नंबर का क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, which of the following statements regarding the hypothalamic hormones are correct, please select all that apply. निम्न में से कौन सा कथन हाइपोथैलेमिक हार्मोन के संदर्भ में सही है, कृपया उपयुक्त सभी का चयन कीजिए। तो देखिए पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है, hypothalamic releasing hormone are synthesized and secreted by neurons. Hypothalamic मुक्तकारी hormone neuron के द्वारा संश्लेषित व स्रावित किए जाते हैं, ये बात बिल्कुल सही हो गई। हाइपोथैलेमस में जो हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियाई होती है वो एक तरह की मॉडिफाइड न्यूरॉन्स होते हैं और वही हार्मोन्स का प्रोडक्शन करने लगते हैं और सीक्रेशन करने लगते हैं ब्लड में, और वो हाइपोथैलेमिक पोर्टल वेन उस ब्लड को उन हार्मोन्स को लेके एंटीरियर पिट्यूटरी में आ जाती है। तो उन्हें बनाने का काम और सीक्रेट करने का काम किसका होता है, हाइपोथैलेमिक न्यूरॉन का। तो ये बात हो गई सही, ठीक है। Second statement, blood flows from anterior pituitary to hypothalamus in portal vessels. रक्त अग्र पीयूष ग्रंथि से हाइपोथैलेमस में निवाहिका के द्वारा प्रवाहित होता है, ये बात हो गई गलत। उल्टा होता है, हाइपोथैलेमस जो है वहाँ से एंटीरियर पिट्यूटरी में पोर्टल वेसल्स के थ्रू आता है, ना कि एंटीरियर पिट्यूटरी से हाइपोथैलेमस में। तो ये बात हो गई फॉल्स। थर्ड ऑप्शन देखिए, hypothalamic releasing hormones reach the general circulation in significant amount. देखिए हाइपोथैलेमिक हार्मोन्स जो है रिलीजिंग हार्मोन, वो जनरल सर्कुलेशन में सिग्निफिकेंट अमाउंट में नहीं पहुँच पाते क्योंकि पोर्टल सिस्टम प्रेजेंट होता है हाइपोथैलेमस और एंटीरियर पिट्यूटरी के बीच में। तो जनरल सर्कुलेशन में जाने से पहले वो किसको मिल जाते हैं, एंटीरियर पिट्यूटरी को मिल जाते हैं। तो ये बात हो गई गलत।
हाइपोथैलेमस और पोस्टीरियर पिट्यूटरी के बीच में पोर्टल सिस्टम बता रहा है। आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं पोर्टल सिस्टम जो है हाइपोफिशियल निवाहिका तंत्र या हाइपोफिशियल पोर्टल सिस्टम हाइपोथैलेमस और एंटीरियर पिट्यूटरी के बीच में होता है, ना कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी के बीच में, इसलिए ये बात भी हो गई गलत। जीएचआरएच यानी कि ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन जो है वो ग्रोथ हार्मोन के सिक्रेशन को रेगुलेट करता है, तो ये बात एकदम सही है। तो फिफ्थ स्टेटमेंट हो गया ट्रू। तो अब इसमें से आपको क्या बताना है, करेक्ट वाले बताने हैं। तो करेक्ट वाले कौन है, से हैं आपके सामने, एक तो हो गया फर्स्ट और एक हो गया फिफ्थ। फर्स्ट एंड फिफ्थ ऐसा केवल फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है, इसीलिए इसका आंसर चला गया आपका fourth option is the correct answer. आगे चलिए, select the incorrect statement regarding the largest endocrine gland of the body, यानी शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि के संबंध में गलत कथन चुनना है आपको। सबसे बड़ी एंडोक्राइन ग्लैंड है थायराइड ग्लैंड, तो थायराइड ग्लैंड के लिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको यहां जानना है। यह आयोडोथायरोनिन का स्रावण करती है, तो देखिए थायरोक्सिन हार्मोन जैसे टी थ्री और टी फोर, तो ये कौन है, ये आयोडोथायरोनिन ही है, तो पहली बात तो सही हो गई। इस, इसको आयोडीन चाहिए अपने हार्मोन के नॉर्मल प्रोडक्शन के लिए, तो ये बात भी सही है क्योंकि आयोडीन एक इंपॉर्टेंट, यहां पर एक तरह से देखा जाए तो एक इंपॉर्टेंट सब्सटेंस है टी थ्री और टी फोर को बनाने के लिए, तो ये बात भी सही हो गई। It does not have role in BMR, यानी कि थायराइड ग्लैंड का बीएमआर में कोई रोल ही नहीं है, बल्कि आप लोग जानते हैं बेसल मेटाबॉलिक रेट को रेगुलेट करने की जिम्मेदारी टी थ्री और टी फोर के ऊपर होती है, यानी थायराइड हार्मोन के ऊपर होती है, और ये हार्मोन थायराइड ग्लैंड से प्रोड्यूस होते हैं, तो ये बात यहां हो गई सरासर गलत। और वन एंड टू तो सही है, और पूछा क्या है, इनकरेक्ट पूछा है, तो केवल एक ही स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, वो है थर्ड, इसलिए यहां पर आपका आंसर हो गया third option is the correct answer. चलिए अब यहां पर एनिमल किंगडम के क्वेश्चंस स्टार्ट हो चुके हैं। Both mollusc and annelids, mollusc व एनिलिड्स दोनों मेटामेरिकली सेगमेंटेड एनिमल बता रहा है, गलत बात हो गई। मोलस्क में आपको विखंडी खंडी भवन देखने को नहीं मिलता, मेटामेरिक सेगमेंटेशन नहीं देखने को मिलता, गलत। Have visceral hump, तो एनिलिडा में विसरल हम्प नहीं है, मोलस्का में होता है, तो ये बात हो गई गलत। दोनों बाइलेटरली सिमेट्रिकल हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक है और सिलोमेट एनिमल है, तो ये बात यहां पर पूरी तरह से सही हो जाती है मोलस्का के लिए और एनालिडा के लिए। तो third option is the correct. Are dioecious with direct development, तो नहीं, ये बात भी हो गई गलत। एनिलिडा की ही अगर आप लोग देखोगे तो उनके ही कुछ मेंबर मोनोशियस हैं, तो सभी का डायोशियस होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, तो ये बात भी हो गई गलत। तो सही क्या है, थर्ड ऑप्शन, इसलिए आंसर हमारा यहां पर कौन सा गया, third option is the correct answer. चलिए, गलत स्टेटमेंट का पता लगाना है। Platyhelminthes are the first bilaterally symmetrical animal. Platyhelminthes प्रथम द्विपार्श्व सममित जंतु है, ये बात एकदम सही हो गई। बाइलेटरल सिमेट्री प्लेटीहेलमिन्थीज से शुरू हो रही है। इससे पहले अगर टीनोफोरा और सिलेंट्रेटा की बात करें तो उनमें रेडियल सिमेट्री है, तो ये स्टेटमेंट तो हो गया ट्रू। एप्लेसिया जो कि सी हेयर है उसमें बाइलेटरल सिमेट्री होती है, बिल्कुल सही बात है। एप्लेसिया में बाइलेटरल सिमेट्री आपको देखने को मिलेगी। ट्रू टिश्यूज जो है वो दो लेयर्स में अरेंज होते हैं निडेरियंस और टीनोफोर्स के अंदर, यानी कि यहाँ पर वो जो है वो डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, तो उनके अंदर जो टिश्यू ऑर्गेनाइजेशन होता है उसमें केवल आपको दो लेयर्स ही देखने को मिलेगी, क्योंकि इन ये ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं है। जो ट्रिप्लोब्लास्टिक है फर्स्ट वो प्लेटीहेलमिन्थीस से है, तो ये बात जो है ये भी आपकी हो गई सही। Cockroach exhibits direct development, cockroach प्रत्यक्ष परिवर्धन दर्शाता है, ये बात हो गई सरासर गलत। क्यों गलत हो गई? क्योंकि कॉकरोच में इनडायरेक्ट डेवलपमेंट प्रेजेंट होता है, उसमें निम्फल स्टेजेस पाई जाती हैं, तो ये बता रहा है डायरेक्ट डेवलपमेंट, इसलिए फोर्थ ऑप्शन हो गया फॉल्स स्टेटमेंट। आंसर भी आपका क्या चला गया, फोर्थ ऑप्शन। आगे चलिए, out of the following types of the cells given below which ones are specialized to perform defense in coelenterates? दी गई कोशिकाओं में से कौन सी कोशिकाएं सिलेंट्रेट्स में रक्षात्मक कार्य को करने के लिए विशिष्टीकृत होती हैं? तो सिलेंट्रेट्स के अंदर चाहे शिकार को पकड़ना हो, चाहे रक्षा करनी हो, चाहे है ना बेसिकली किसी चीज का सहारा लेना हो, यानी encourage, capturing its prey, defence, इन सभी में जो सेल्स काम आती हैं वो होती हैं निडोसाइट्स। इसी वजह से सिलेंट्रेट्स को निडेरियंस भी कहा जाता है। तो निडोसाइट्स जो है वो आप देखोगे सेकंड ऑप्शन में दे रखा है, इसलिए इसका सही आंसर हो गया आपका सेकंड ऑप्शन। आगे चलो, the following characteristics are true for Crocodylus except. Crocodylus के लिए कौन सा सही है, किसको छोड़ करके बाकी सही है? तो क्रोकोडाइल किसका मेंबर है? रेप्टाइल का, सही बात हो गई। रेप्टाइल कौन सी सुपर क्लास का मेंबर है? टेट्रापोडा का, सही बात हो गई। टेट्रापोडा जो है सुपर क्लास कौन से फाइलम में आती है? क्रोकोडाइल किस फाइलम का मेंबर है? कॉर्डेटा का। पर इसका सब फाइलम देखोगे क्रोकोडाइल का तो वर्टिब्रेटा है। वर्टिब्रेटा क्या है? यूकॉर्डेट। पर फोर्थ स्टेटमेंट में क्या बता रहा है? प्रोटोकॉर्डेटा का मेंबर बता रहा है। तो ये बात क्रोकोडाइल के लिए हो गई गलत। और आपसे पूछा भी क्या है कि किसको छोड़ के बाकी सब सही है, तो फोर्थ को छोड़ के बाकी सब सही है, तो आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ। आगे आ जाओ, Select the correct match with respect to the structures present in cockroach and their number. Correct match पहचानना है आपको। मेल्फिगियन ट्यूब्यूल्स, मेल्फिजियन नलिकाएं 100 से 150। पहले ही ऑप्शन में आपको जानकारी सही मिल रही है, आंसर हो गया पहला। फिर भी आगे देखते हैं, एलरी मसल को 12 बोल दिया, 12 पेयर आना चाहिए था, गलत हो गया। स्पाइरिकल को 10 बोल दिया, 10 पेयर आना चाहिए था, गलत हो गया। ओवेरियोल को 8 बोल दिया, 8 पेयर आना चाहिए था, दोनों ओवरीज की बात करेंगे ना तो ये भी हो गया गलत। तो सही कौन सा है? First option is the correct. इस स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़िए। In cockroach blood from P enters heart through Q and pump anteriorly to R again. Choose the correct options to fill up the blanks. Cockroach में पी से रुधिर हृदय में प्रवेश करता है जो क्यू के द्वारा गति करता है और वापस अग्र और आर की ओर पंप होता है। तो अब आप लोग अगर इसमें देखोगे, अगर आप यहां लिखते हो पी साइनस, साइनस जो होते हैं कॉकरोच के अंदर उनसे ब्लड जो है वो हार्ट में जाता है, पर एलरी मसल्स के थ्रू नहीं जाता, इसलिए पहला ऑप्शन हो गया गलत। ऑस्टिया से ब्लड अंदर नहीं जा रहा, ऑस्टिया के तो द्वारा जा रहा है, थ्रू ऑस्टिया जा रहा है, तो गलत हो गया। एंटीरियर अओर्टा के द्वारा अंदर नहीं जा रहा, एंटीरियर अओर्टा तो वापस इसको हेड साइनस में पंप कर रही है, तो ये भी हो गया गलत। फोर्थ देखो, साइनस जो है उनसे ब्लड अंदर जा रहा है हार्ट में और किसके थ्रू जा रहा है? ऑस्टिया के थ्रू। तो सही मैचिंग यहां कहां मिल गई? फोर्थ ऑप्शन में मिल गई, इसलिए आंसर क्या चला गया इसका? Fourth option. चलो आगे, how many ovarioles are present in each ovary of female cockroach? Her ovary में कितनी ओवेरियोल्स होती हैं? 8, दोनों में 16, ईच में पूछा है 8, 8 कहां दे रखा है? थर्ड ऑप्शन में, तो आंसर हो गया थर्ड। ये बिल्कुल एकदम फ्लैट क्वेश्चन है। Non keratinized stratified squamous epithelium कहां पाई जाती है? तो अगर आप लोगों ने इसको याद किया है एग्जांपल्स को, तो buccal cavity, pharynx, oesophagus, cervix, vagina, इन सभी में कौन सी एपिथेलियम होती है? Non keratinized stratified squamous epithelium. यहां नेल आ गया, इसमें केरेटिनाइज्ड होती है, केरेटिनीकृत होती है, तो ये गलत हो गया। फिर यहां पर फिर से नेल आ गया, गलत हो गया। यहां पे एल्वियोलाई आ गई, गलत हो गया। सही मैचिंग के लिए यहां पर फोर्थ ऑप्शन एकदम सही दे रखा है, इसलिए आंसर हो गया फोर्थ ऑप्शन। <coughs> तो ये सारे के सारे हमारे सेक्शन एक एक क्वेश्चंस हो गए। अब कुछ क्वेश्चंस जो जूलॉजी पार्ट के नेक्स्ट सेक्शन में आए हैं उनकी बात करते हैं। देखिए ये एक मैचिंग का क्वेश्चन है, यहां पर आपको मैच करना है। तो अगर आप देखोगे फॉर ब्रेन, फॉर ब्रेन जो है, फॉर ब्रेन की अगर हम लोग बात करेंगे तो फॉर ब्रेन का पार्ट कौन है? डायनसेफेलॉन। तो ए के सामने आप लोग किसकी मैचिंग कर सकते हो? थर्ड की।
मिड ब्रेन, मिड ब्रेन में कौन सी कंडीशन होती है? चार ऑप्टिक लोब्स होते हैं, कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, यानी बी के सामने आप लोग मैचिंग कर सकते हो फोर्थ की। हाइंड ब्रेन जो है, हाइंड ब्रेन का कौन सा पार्ट होता है? मेडुला ऑब्लोंगेटा, यानी सी के सामने मैचिंग कर सकते हो फर्स्ट की। और स्पाइनल रिफ्लेक्स के अंदर, यानी रिफ्लेक्स में कौन इन्वॉल्व होता है? इंटरन्यूरॉन, तो डी के सामने मैचिंग कर सकते हो सेकंड की। तो सही सीक्वेंस क्या बनी? Three four one two. Three four one two कहां दे रखा है? पहले में नहीं दे रखा, गलत हो गया। दूसरे में नहीं दे रखा, गलत हो गया। तीसरे में नहीं दे रखा, गलत हो गया। चौथा देखिए थ्री फोर वन टू, सही मैचिंग दे रखी है कहां पर? फोर्थ ऑप्शन में, इसलिए आंसर हो गया आपका फोर। आगे चलें नेक्स्ट, नी जर्क रिफ्लेक्स में which of the following is pass through dorsal root ganglion. Dorsal root जो है स्पाइनल की, वहां से सेंसरी न्यूरॉन आता है और इंफॉर्मेशन को ला रहा है, लाने वाले को एफरेंट कहते हैं। तो डोर्सल रूट गैंग्लियन में से कौन सा वाला न्यूरॉन आएगा, कौन सा पाथवे होगा? एफरेंट पाथवे। एफरेंट यानी अभिवाही पथ हमें कहां दे रखा है? फर्स्ट ऑप्शन में, इसलिए आंसर हो गया यहां पर first option is the correct. आगे चलिए, ये आपको यहां पर एक स्लाइड दे रखी है, एक डायग्राम दे रखा है, आप लोग जानते हैं ये डायग्राम कॉक्लिया के सेक्शन का है, सही तरह से छांटना है। पहले अगर तुम एबीसीडी इन सबको भरने लग गए टाइम वेस्ट हो जाएगा, सीधा ऑप्शन से जाओ। C and G filled with same type of fluid, C और जी, यहां पर भी आपको पेरिलिम्फ देखने को मिलेगा स्केला वेस्टिबुलाई में, स्केला मीडिया और स्केला टिम्पेनी है जी में, तो जी में भी पेरिलिम्फ देखने को मिलेगा। ये बात हो गई, सही बात हो गई। डी में स्केला मीडिया है, बीच में क्या भरा रहता है? एंडोलिम्फ, सही बात हो गई। ई और एफ, ई और एफ, एफ तो है बेसिलर मेम्ब्रेन, ई है रिस्नर मेम्ब्रेन। ई और एफ, एफ को बेसिलर और रिस्नर कहते हैं, यानी इसने उल्टा लिख दिया, गलत कर दिया उल्टा, तो यही हो गया गलत, गलत ही पूछा है। तो आंसर हमें कहां मिल गया? थर्ड ऑप्शन में मिल गया हमें, तो गलत ही पूछा था तो उल्टा लिख दिया इसने, इसलिए आ गया। फोर्थ को देख लो, for hearing nerve impulse generated in B, तो बी जो है ऑर्गन ऑफ कोर्टाई है, तो इसी में इंपल्सेस जनरेट होगी, तो फोर्थ भी सही है। गलत पूछा है तो गलत कौन सा है? थर्ड, क्योंकि उल्टा लिख दिया। ई तो रिस्नर है और एफ कौन है? बेसिलर है। ये कह रहा है कि ई बेसिलर है और एफ रिस्नर है, इसलिए गलत मान रहे हैं हम इसको। चलिए स्टूडेंट 39 नंबर का क्वेश्चन है, इसे देखते हैं। तीन स्टेटमेंट हमारे सामने दे रखे हैं। पहला स्टेटमेंट है receptor for neurotransmitters always present on post synaptic membrane of neuron. अब हालांकि एनसीईआरटी में हम लोगों ने पढ़ा है कि जो रिसेप्टर्स होते हैं न्यूरोट्रांसमीटर्स के लिए वो हमेशा पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन पर होते हैं, मतलब ज्यादा, अ, पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन पर ही पाए जाते हैं, ऐसा डायग्राम में भी है। पर जनरल सेंस में ये स्टेटमेंट सही नहीं है। कुछ स्पेशल केसेस के अंदर रिसेप्टर्स आपकी प्रीसिनेप्टिक मेम्ब्रेन पर भी पाए जाते हैं। तो अब ये आपके लिए एक थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट हो सकता है, इसने ऑलवेज लगा दिया, इसी वजह से ये स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट हो जाएगा। अब आप लोग कहोगे नहीं हमने तो इस तरह से पढ़ा है, तो कोई बात नहीं, पेपर इसीलिए होते हैं एडिशनल इंफॉर्मेशन को जानने के लिए, तो आप लोग इसे कहीं पे नोट डाउन कर दीजिए। पर टेक्निकली ये स्टेटमेंट जो है वो क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट, क्योंकि इसने ऑलवेज लगा दिया। कुछ केसेस में प्री सिनेप्टिक मेम्ब्रेन पर भी रिसेप्टर्स पाए जाते हैं, तो ये स्टेटमेंट हो गया इनकरेक्ट। सेकंड स्टेटमेंट पढ़िए, बाइपोलर न्यूरॉन जो है एक्सॉन के, वो ये कह रहे हैं कि एक्सॉन जो है बाइपोलर न्यूरॉन के वो फोटोरिसेप्टर के साथ में क्या बनाता है, स्नैप्स बनाता है। गलत बात हो गई। जो डेंड्राइट है बाइपोलर न्यूरॉन की वो फोटोरिसेप्टर से इंपल्स को रिसीव करती है और एक्सॉन वाला पार्ट जो है वो आगे गैंग्लियोनिक लेयर को ट्रांसफर करता है। तो ये बात भी यहाँ पर गलत हो गई। तीसरा स्टेटमेंट है यूस्टेकियन ट्यूब बैलेंस को बराबर करती है, एयर बैलेंस को ईयर ड्रम के दोनों तरफ। ये स्टेटमेंट यहाँ पर पूरी तरह से सही हो गया। तो फर्स्ट स्टेटमेंट ऑलवेज आने की वजह से गलत हो जाता है, सेकंड स्टेटमेंट में एक्सॉन आ गया इसलिए गलत हो गया, तो थर्ड स्टेटमेंट सही है, first and second statement incorrect है। तो statement third are correct and first and second is incorrect. इसी वजह से आपका यहां पर आंसर चला गया, fourth option is the correct answer. आगे चलिए, which of the following is correct regarding sodium potassium pump. तो देखिए सोडियम पोटेशियम पंप जो है वो एटीपी को कंज्यूम करके तीन सोडियम को बाहर निकालता है और दो पोटेशियम को अंदर लाता है। तो transport of three sodium outward and दो टू पोटेशियम इनवर्ड एक्टिवली, तीन सोडियम बाहर तथा दो पोटेशियम अंदर की ओर सक्रिय परिवहन। तो ये बात हमारी फर्स्ट ऑप्शन में दे रखी है, इसलिए आंसर हो गया फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, आगे चलिए। Somatic neural system relay impulse from, कायिक तंत्रिका तंत्र उद्दीपनों को कहां से कहां पहुंचाता है? तो जो सोमेटिक न्यूरल सिस्टम है वो सीएनएस से, सेंट्रल नर्वस सिस्टम से जो स्केलेटल मसल्स है वहां पर पहुंचाने का कार्य करता है। तो ये आप देखिए फर्स्ट ऑप्शन में यहां पर दे रखा है आपको सीएनएस टू स्केलेटल मसल्स, यानी सीएनएस से कंकाली पेशियों को, इसीलिए आंसर यहां पर क्या हो गया, first option is the correct answer. आगे चलें next 42, which of the following is correct for resting state of neuron, यानी रेस्टिंग का मतलब कि विराम अवस्था, जब किसी भी प्रकार का जो सिग्नल है वो न्यूरॉन में से ट्रांसफर नहीं हो रहा हो, उसके लिए कौन सा सही है। Axolemma comparatively more permeable to sodium and nearly impermeable to potassium, गलत बात है। पोटेशियम के लिए परमिएबल होती है और सोडियम के लिए नियरली इंपरमिएबल होती है।
सोडियम पोटेशियम पंप इनएक्टिव, गलत बात है, सोडियम पोटेशियम पंप जो है वो एक्टिव होता है। Axolemma impermeable to negatively charge protein, ये बात बिल्कुल सही है कि जो नेगेटिवली चार्ज जो प्रोटीन्स होते हैं, ऋणात्मक अवशोष, आवेशित जो प्रोटीन होते हैं, उनके लिए एक्सोलिमा अपारगम्य होती है। ये बात आपकी यहाँ पर सही है और आपसे पूछा भी क्या है, सही वाला पूछा है, इसी वजह से यहाँ पर आंसर आ जाएगा आपका third option. Neuron is in depolarization state, तंत्रिका कोशिका विध्रुवण अवस्था में होती है, नहीं विध्रुवण में नहीं होती बल्कि ध्रुवित अवस्था में होती है, इसलिए ये बात भी हो गई गलत, इसलिए आंसर कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन। आगे चलिए, The cuboidal epithelial cells dash has microvilli which increase absorptive surface area. Dash की घनाकार उपकला कोशिकाओं में सूक्ष्म रसांकुर होते हैं जो अवशोषी पृष्ठीय क्षेत्रफल को बढ़ाते हैं। इसमें इंपॉर्टेंट चीज क्या है, क्यूबॉइडल है, तो क्यूबॉइडल एपिथेलियम सेल जिस पर माइक्रोविलाई हो उसे बोलेंगे हम लोग क्या, ब्रश बॉर्डर क्यूबॉइडल एपिथेलियम। और ब्रश बॉर्डर क्यूबॉइडल एपिथेलियम कहां पाई जाती है, नेफ्रॉन के अंदर, खास तौर पर पीसीटी ऑफ नेफ्रॉन। ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन में कॉल्यूमनार होती है इसलिए गलत हो गया। ओविडक्ट जो है उसमें सीलिएटेड होती है, गलत हो गया। तो आंसर आपको मिल गया पीसीटी यानी कि प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, आंसर आ गया थर्ड ऑप्शन। आगे चलिए, लिगामेंट्स, लिगामेंट्स जो है वो किसके बने होते हैं? देखिए लिगामेंट और टेंडन ये एग्जांपल है डेंस कनेक्टिव टिश्यू रेगुलर, यानी कि जो नियमित आपका सघन संयोजी ऊतक है इसके ये उदाहरण है। ठीक है, पर टेंडन जो है वो व्हाइट वाले के हैं, उसमें ज्यादा कोलेजन वाले होते हैं फाइबर्स, और लिगामेंट्स में ज्यादा इलास्टिक फाइबर्स होते हैं और कुछ कोलेजन फाइबर्स होते हैं। तो elastic fibres and few collagen fibres यानी लचीले तंतुओं व कुछ कोलेजन तंतुओं वाला ऑप्शन थर्ड में दे रखा है, इसलिए 44 में आंसर हो गया आपका थर्ड ऑप्शन। ठीक है, चलिए, which of the following structures is not available in all connective tissue? सभी संयोजी ऊतकों में कौन सी संरचना नहीं होती? सारे कनेक्टिव टिश्यू की बात करें तो यहां पर ब्लड भी आ गया हमारा, तो अगर आप लोग देखोगे फाइब्रोब्लास्ट, फाइब्रोब्लास्ट जो है वो बेसिकली आपके लगभग सभी संयोजी ऊतकों में होती है, पर जो रक्त है जो कि एक प्रकार का आपका लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू का एग्जांपल है, उसमें फाइब्रोब्लास्ट नहीं होती। तो हम ये कह सकते हैं कि फाइब्रोब्लास्ट जो है वो सभी में नहीं होती, ठीक है, क्योंकि ब्लड जो है उसके मैट्रिक्स में फाइबर्स नहीं पाए जाते और उसकी मैट्रिक्स का निर्माण भी लीवर करता है, इसलिए फाइब्रोब्लास्ट उसमें नहीं पाई जाएगी। फिर सेकंड हो गया फाइबर्स। फाइबर्स जो है वो अगर आप लोग देखोगे फिर से वही बात है कि जो ब्लड है जो कि एक लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है या तरल संयोजी ऊतक है, उसमें भी फाइबर्स नहीं मिलेंगे। मैक्रोफेजेस की बात करोगे तो ये आपको देखने को मिलेंगे लगभग सभी प्रकार के कनेक्टिव टिश्यू में, ब्लड में भी देखने को मिलेंगी। मोनोसाइट्स, मैट्रिक्स जो है वो भी आपको सभी कनेक्टिव टिश्यूज में देखने को मिलेगी। ब्लड की जो मैट्रिक्स है उसे हम प्लाज्मा भी कहते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी आपका सही हो गया। तो कौन सी ऐसी स्ट्रक्चर है जो आपको सभी कनेक्टिव टिश्यूज में नहीं देखने को मिलेगी? तो फाइब्रोब्लास्ट और फाइबर्स जो है वो सभी कनेक्टिव टिश्यू में पाए जाए ऐसा जरूरी नहीं है, इसीलिए आंसर जाएगा ए एंड बी ओनली, जो हमें कहां दे रखा है सेकंड ऑप्शन में। तो आंसर क्या हो गया? Second option is the correct answer. Next, यहां पर असर्शन और रीजन है। प्लाज्मा सेल्स जो है ह्यूमन बॉडी में वो excessive amount of inflammatory substance release करती हैं, जिनके कारण एलर्जिक रिएक्शन होती है। गलत बात हो गई। प्लाज्मा सेल तो एंटीबॉडीज रिलीज करती है, तो असर्शन पूरी तरह से क्या हो गया, गलत हो गया। इंफ्लामेटरी सब्सटेंसेस जो है वो आपकी बेसोफिल्स आ जाएंगी, हिस्टामिन वगैरह की बात कर रहा है ये। एलर्जन जो है एनवायरमेंट में वो ह्यूमन बॉडी में पहुंच के मास्ट सेल को स्टिमुलेट करते हैं, तो ये बात जो है वो कहीं ना कहीं सही है, तो रीजन यहां पर सही है। अब असर्शन गलत है, रीजन सही है। अगर आप ऑप्शंस को पढ़ोगे तो यहां पर एक ही ऐसा ऑप्शन है कि assertion false, reason may be true and false, तो सही मैचिंग यहां पर आपकी कौन से ऑप्शन में हो रही है, फोर्थ ऑप्शन में हो रही है, इसीलिए आंसर क्या चला गया, fourth option is the correct answer. ठीक है, तो ये कुछ जूलॉजी के क्वेश्चंस थे जिन्हें मैंने डिस्कस किया, उम्मीद है कि आपको समझ में आए होंगे। Thank you.
Hello students, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो सॉल्यूशन के अंदर। I am Lalit Soni, team botany CLC Sikar. तो स्टूडेंट्स, आज हम सॉल्यूशन करने जा रहे हैं DANGAL 1 के बारे में। इसके अंदर जो अपना बॉटनी वाला पोर्शन है उसके क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे सोल्व करेंगे। ठीक है, आओ तो हम बिना देर किए हुए टॉपिक स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 यहाँ पर है, एक शोध विद्यार्थी एक शैवाल को एकत्रित करता है, इसमें क्लोरोफिल ए, डी तथा फाइकोइरिथ्रिन उपस्थित है, तो यह शैवाल निम्न से संबंधित है। A research student once collected certain alga and found that it have chlorophyll A, D and phycoerythrin. This alga belong to. देखो बच्चों, याद रखना एल्गी जो है उस एल्गी में आपके पास क्लोरोफिल ए है, तो क्लोरोफिल ए जो करता है वो तो सारे एल्गी में होता है। क्लोरोफिल ए को हम लोग कहते हैं यूनिवर्सल क्लोरोफिल, यूनिवर्सल पिगमेंट, क्योंकि क्लोरोफिल ए जो है वो तो ऑल टाइप ऑफ एल्गी में होता है, या आप ये भी कह सकते हैं कि ऑल टाइप ऑफ प्लांट में होता है। प्लांट अगर लोअर कैटेगरी का है जैसे थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, या प्लांट अगर हायर कैटेगरी का है जैसे जिम्नोस्पर्म हो या एंजियोस्पर्म हो, तो सारे प्लांट के अंदर क्लोरोफिल ए तो होगा। तो क्लोरोफिल ए के बेसिस पे हम लोग जज नहीं कर पाएंगे कि ये विच टाइप ऑफ एल्गी है।
फिर इसमें लिखा है ए के बाद क्लोरोफिल डी है। हाँ, अगर एल्गी की बात करें और क्लोरोफिल डी की बात करें तो क्लोरोफिल डी का होना कैरेक्टर किसका होता है? रेड एल्गी का होता है। अगर ग्रीन एल्गी है तो chlorophyll A with chlorophyll B, brown algae में क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल सी और रेड एल्गी जो है उसमें क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल डी होता है। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं कि ये रेड एल्गी को शो करता है। फिर यहाँ पर दे दिया फाइको एरिथ्रिन। बच्चों फाइको एरिथ्रिन जो है वो भी किसमें होता है? रेड एल्गी में होता है। तो आंसर आपका यहाँ पे हो गया रेड एल्गी मतलब Rhodophyceae. Next question number 48, separation of homologous chromosome occur. समजात गुणसूत्रों के पृथक्करण की बात अगर अपन करें तो समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण कौन सी अवस्था में होता है? ये बच्चों होता है एनाफेज फर्स्ट में। याद करो अगर आप मेटाफेज फर्स्ट की बात करो तो मेटाफेज फर्स्ट के अंदर इस तरीके से आपके सामने मेटाफेज प्लेट होगी और याद रखना मेटाफेज प्लेट में जो क्रोमोसोम एक दूसरे के आमने सामने हैं, जो क्रोमोसोम एक दूसरे के आमने सामने हैं वो होते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम। तो ऊपर वाला क्रोमोसोम कहाँ जाएगा? अपर पोल की तरफ। नीचे वाला क्रोमोसोम कहाँ पर जाएगा? लोअर पोल की तरफ। तो देखो यहाँ पे होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन हो गया और होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन कौन सी फेज में होगा? आप कह सकते हो एनाफेज फर्स्ट में होगा। एनाफेज इसका आंसर नहीं होगा क्योंकि एनाफेज में क्रोमोसोम का सेपरेशन तो होता है पर एनाफेज के अंदर होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन नहीं होता। एक्चुअली बच्चों अगर होमोलोगस नाम आ जाए तो एक्चुअली होमोलोगस जो कंडीशन है वो आप कह सकते हैं पेयरिंग वगैरह होना या होमोलोगस क्रोमोसोम का वापस सेपरेशन हो जाना, ये मियोसिस में होता है, न कि माइटोसिस में होगा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे इसका कौन सा हो गया? सेकंड ऑप्शन हो गया। 49, यदि प्याज की मूल की कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या प्रोफेज अवस्था में 16 है तो जीवन अवस्था और जी टू अवस्था में कायिक कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या क्या होगी? If there are 16 chromosomes in root cell of an onion during prophase, what will be the number of chromosome in the G1 phase and G2 phase in somatic cell of onion cell? देखो आपको बच्चों यहाँ पर इस क्वेश्चन में ना रूट सेल दे रखा है और पूछा किसके बारे में है? सोमेटिक सेल के बारे में। तो रूट सेल जो है वो एक सोमेटिक सेल ही हुआ करती है, तो आपको यहाँ पे प्लोइडी चेंज बिल्कुल नहीं करनी, ठीक है। तो कोई इसमें मुश्किल बात अपने नहीं पूछी है। 16 क्रोमोसोम आपके पास में है और पूछा क्या है आपको? पूछा आपको यहाँ पे है क्रोमोसोम के नंबर। तो क्रोमोसोम के नंबर की बात अगर आ जाती है तो एस फेज में डीएनए का क्या होगा? रेप्लिकेशन। एस फेज में डीएनए का रेप्लिकेशन होता है तो डीएनए की जो कंसंट्रेशन है वो क्या हो जाएगी? डबल। तो डीएनए की कंसंट्रेशन अगर डबल हो गई तो आप यहाँ पे कह सकते हो कि डीएनए की कंसंट्रेशन डबल होने पर क्रोमोसोम जो है उसके अंदर डीएनए डबल हो गया, बल्कि जो क्रोमोसोम पहले एक था अब भी वो क्या है, एक ही रहेगा। तो अगर मान लो आपके पास 16 क्रोमोसोम है तो जी वन फेज में 16 क्रोमोसोम रहेगा और बच्चों जी टू के अंदर भी क्रोमोसोम के नंबर कितने रहेंगे, 16 रहेंगे। हाँ, डीएनए जो है अगर आप उसकी बात करते हैं तो जी टू फेज में डीएनए डबल हो जाता, नंबर ऑफ क्रोमेटिड्स डबल हो जाते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे कह सकते हैं इसका आंसर कौन सा हो गया, 16 16 इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर 50, कैरियोकाइनेसिस की टीलोफेज अवस्था में गुणसूत्र अपनी पृथक पहचान खो देते हैं। The chromosome lost their identity as the discrete elements during telophase stage of karyokinesis. तो बिल्कुल सही है भाई बच्चों, टीलोफेज में क्या होगा, टीलोफेज के अंदर आप कह सकते हैं कि जो क्रोमोसोम है वो पोल पे जाकर डीकंडेंस हो जाता है और कन्वर्ट किसमें हो गया, वो कन्वर्ट यहाँ पे हो गया क्रोमेटिन फाइबर के अंदर। अगर मान लो टीलोफेज फर्स्ट है तो डायग्राम इस तरीके से बनता है, अगर नॉर्मल टीलोफेज है तो डायग्राम कुछ इस तरीके से बन जाएगा, है ना। तो अपन यहाँ पर कह सकते हैं कि टीलोफेज में जो क्रोमोसोम है वो क्रोमोसोम क्रोमेटिन फाइबर के अंदर चेंज हो जाता है। इसका मतलब क्रोमोसोम क्रोमोसोम नहीं रहा, बल्कि वो चेंज किस फॉर्म में हो गया, क्रोमेटिन फाइबर के फॉर्म में चेंज हो गया। स्टेटमेंट यहाँ बिल्कुल करेक्ट है। टीलोफेज अवस्था में गुणसूत्र का संघनन होता है, कंडेंसेशन नहीं होगा, बल्कि यहाँ पे क्या होगा, डीकंडेंसेशन होगा। तो A is true and R is wrong, answer is first. Question number 51 देखते हैं, ये लो, निम्नलिखित में से कौन सा यूग्लिनोइड के लिए गलत है? Which of the following is false about euglenoid? Euglenoid are mixotrophic nutrition. बिल्कुल, जो यूग्लिना है वो लाइट की प्रेजेंस में कैसा होता है, फोटोसिंथेटिक, और लाइट की एब्सेंस में कैसा होता है, हेटेरोट्रोपिक होता है। तो उसमें बोथ टाइप ऑफ न्यूट्रिशन हो गया। Euglenoids have chlorophyll A and chlorophyll C. Euglena वगैरह जो है उसमें आप कह सकते हैं क्लोरोफिल ए के साथ क्लोरोफिल सी नहीं होता, क्लोरोफिल ए के साथ क्लोरोफिल बी होता है। और इसीलिए एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि इसमें मिलने वाले जो पिगमेंट्स है वो हायर प्लांट्स की तरह है, because higher plants में क्या होता है, क्लोरोफिल ए क्लोरोफिल बी, इसमें भी क्या है, क्लोरोफिल ए क्लोरोफिल बी। तो स्टेटमेंट यहाँ पे क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। Euglenoid reside in stagnant water, बिल्कुल सही है। यूग्लिना कहाँ पे होता है, स्टेगनेंट वाटर में होता है। Euglena reproduce by binary fission, बिल्कुल यूग्लिना जो है उसके अंदर आप कह सकते हैं लॉन्गिट्यूडिनल टाइप का क्या होगा, डिवीजन होगा, है ना। तो यहाँ पे आपको रॉन्ग पूछा है, आंसर कौन सा हो गया इसका, सेकंड ऑप्शन हो गया। 52, निम्न में से कौन सा एक जीवों का समूह भोजन निर्माण के लिए, निम्न में से कौन सा एक जीवों का समूह भोजन निर्माण के लिए अकार्बनिक पदार्थों के ऑक्सीकरण से ऊर्जा प्राप्त करता है? Which of the following is the only group of organism capable of obtain, of obtain energy from oxidation of inorganic chemical compounds for their own food synthesis? देखिए 52 नंबर क्वेश्चन की बात अगर अपन यहाँ पे करें तो यहाँ पर आपको एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म दे दिया, क्या दिया है? ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म। दूसरी बात, ये केमिकल कंपाउंड्स वगैरह जो होते हैं उनसे अपना फूड सिंथेसाइज कर रहा है। तो देखो बच्चों, फंजाई जो हुआ करता है, ये फंजाई की अगर आप कंडीशन देखें, ये तो हेटेरोट्रोपिक होता है, और हेटेरोट्रोपिक है इसका मतलब ये फूड का सिंथेसिस नहीं कर सकता। फोटो ऑटोट्रोपिक जो है वो केमिकल के ऑक्सीडेशन से अपना फूड नहीं बनाता, बल्कि आप कह सकते हैं वो लाइट से, सनलाइट से अपना फूड बनाता है। तो ये भी यहाँ पे स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया। प्लांट्स की बात करें तो प्लांट्स जो है वो भी फोटोसिंथेटिक होते हैं। इसका आंसर है कीमोऑटोट्रोपिक। ठीक है, कीमोऑटोट्रोपिक जो है ये आप कह सकते हैं ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो केमिकल्स का ऑक्सीडेशन करके अपने लिए बच्चों क्या करते हैं, वो फूड का फॉर्मेशन करते हैं। ठीक है, ये अपने सामने कंडीशन है। नेक्स्ट 53, हेटेरोसिस्ट एक संरचना है जो संबंधित है। Heterocyst is a structure which is associated with, याद रखना हेटेरोसिस्ट जो है ये, अ, ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर साइनोबैक्टीरिया में वो सेल है, नाम क्या है इसका, हेटेरोसिस्ट। हेटेरो का मतलब क्या है, डिफरेंट, सिस्ट का मतलब क्या है, थिक वॉल। तो याद रखना ये ऐसी सेल हुआ करती है जो अदर सेल से डिफरेंट है, इसमें चारों तरफ थिक सेल वॉल होती है। और ये डिफरेंट क्यों है, क्योंकि ये जो है नाइट्रोजन का फिक्सेशन करती है। ठीक है, तो आप यहाँ कह सकते हैं इसका आंसर क्या हो गया, हेटेरोसिस्ट में इसका एसोसिएशन किससे है, नाइट्रोजन के फिक्सेशन से है। Which of the following is wrongly matched, निम्न में से गलत मिलान को चुनिए। बिल्कुल चुनते हैं साहब, चुनना ही तो है, सारा खेल ही किसका है, सिलेक्शन का। Dinoflagellates, two flagella, okay. Euglenoid, cellulosic cell wall, ना मुन्ना ना, यूग्लिना जो है उसमें सेल वॉल क्या होती है, एब्सेंट होती है। Diatom, chief producer in ocean, NCERT की लाइन है, बिल्कुल नीचे लिखा हुआ है। Slime mould, spore formation, yes slime mould जो है आप कह सकते हैं बिल्कुल स्पोर का फॉर्मेशन करता है, बट आपको यहाँ पर मिसमैच पूछा है, तो मिसमैच यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया, क्योंकि यहाँ पर सेल वॉल क्या होती है, आप कह सकते हैं एब्सेंट होती है। 55, taxonomical aid which contain information on any one taxon called monograph. याद रखना अगर आपको ये कहा जाए कि ऐसा टैक्सोनॉमिकल एड जिसके अंदर किसी भी एक टैक्सोन के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन है, तो वो कौन सा हो गया, मोनोग्राफ हो गया। 56, fusion of non flagellated, fusion of non flagellated and similar size gamete occurs in. देखिए यहां पे आपको आइसोगेमी बतानी है, और आइसोगेमी भी कैसी होती है, फ्लैजिलेटेड या नॉन फ्लैजिलेटेड, यहां पे आपको बतानी है नॉन फ्लैजिलेटेड।
क्लेमाइडोमोनास में आइसोगेमस होता है। एक्चुअली क्लेमाइडोमोनास में तीनों कंडीशन होती है। क्लेमाइडोमोनास की कुछ स्पीसीज में आइसोगेमस होगा, कुछ में एनाइसोगेमस होगा, कुछ में ओगेमस होगा। पर जब इसमें आइसोगेमस होगा तो बच्चों वो आइसोगेमस होगा विद फ्लैजिला आइसोगेमस, लेकिन आपको पूछा यहां पर है नॉन फ्लैजिलेटेड, तो आंसर एक नहीं हो पाएगा। वोल्वोक्स में कैसा होता है? ओगेमस होता है। फ्यूकस में कैसा होगा? ओगेमस होगा। स्पायरोगायरा जो है इसका करेक्ट आंसर है, इसमें आइसोगेमी भी होती है और बिना फ्लैजिला की आइसोगेमी होती है। There are condition is non flagellated isogamy. आगे देखते हैं, भूरे शैवाल के चल बीजाणु में flagella, flagella in zoospores of brown algae. तो याद रखना ब्राउन एल्गी जो उसमें फ्लैजिला कितने होते हैं? बिल्कुल दो होते हैं, इक्वल होते हैं या अनइक्वल होते हैं? तो बच्चों इक्वल नहीं हुआ करते, अनइक्वल होते हैं। लेटरल साइड में होते हैं या एपिकल साइड में होते हैं? लेटरल साइड में है। करेक्ट आंसर क्या हो गया इसका? फर्स्ट हो गया। याद रखना ग्रीन एल्गी में जो फ्लैजिला है वो होते हैं टू टू एट और एपिकल साइड में होते हैं। ब्राउन एल्गी में होते हैं टू लेटरल साइड में और कैसे होते हैं? अनइक्वल है। तो आप कह सकते हैं आंसर यहाँ पे कौन सा आ गया? 57 में आपका आंसर आ गया one. 58, select the inorganic, select the incorrect match. Agar, carrageen, food supplement by space travellers या पीट। तो देखो यहाँ पे हम इसकी मैचिंग करेंगे। अच्छा मिस मैचिंग ढूंढना है अपने को। Agar agar Gracilaria, carrageen brown algae. देखो ब्राउन एल्गी जो है, इस ब्राउन एल्गी से अगर आप कंडीशन देखें तो इसमें कैरागिन नहीं आएगा, ठीक है। कैरागिन बेसिकली कहां से आता है? रेड एल्गी से आता है। कैरागिन कहां से आता है? रेड एल्गी से आता है। अगर आप कंडीशन इसमें देखें तो अपन यहाँ पे कह सकते हैं। फिर यहाँ पे food supplement space traveller spirulina, बिल्कुल स्पाइरोलाइना भी होता है, क्लोरेला भी होता है। पीट कौन देता है? स्पेगनम देगा ब्रायोफाइटा। तो इसका जो करेक्ट आंसर वो कौन सा होगा? सेकंड ऑप्शन, क्योंकि यहाँ पर जो ब्राउन एल्गी है ये नहीं आएगा, बल्कि यहाँ पे क्या आएगा? रेड एल्गी आएगा, ठीक है। 59, पश्च निषेचन विकास के साथ लैंगिक जनन उपस्थित होता है। Sexual reproduction is accompanied by complex post fertilization development is. देखिए पहली बात तो इसने कहा है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होना चाहिए, फिर ये बोल रहा है कि उसमें कॉम्प्लेक्स कंडीशन हो, किसकी? पोस्ट फर्टिलाइजेशन डेवलपमेंट की। ये बच्चों कंडीशन किसमें आता है? आप कह सकते हैं रेड एल्गी में आता है। और यहाँ पर रेड एल्गी कौन सा है? पोलिसाइफोनिया। येलोथ्रिक्स कैसा होता है? Green. Dictyota brown, Fucus brown. तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? फोर्थ ऑप्शन, क्योंकि रेड एल्गी जो बच्चों हुआ करता है आप कह सकते हैं उसके अंदर फर्टिलाइजेशन के बाद में भी आपने पढ़ा था, लाइन दे रखी है एनसीईआरटी के अंदर, ये इसमें पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स वगैरह भी हुआ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट 60, ब्रायोफाइटा के बारे में असत्य कथन का चुनाव कीजिए। Select the incorrect statement with respect of bryophytes. Attach to the substratum by unicellular और मल्टीसेलुलर राइजोइड्स। तो ठीक है, जो सबस्ट्रेटम है, जो ग्राउंड है, उससे अटैच किससे होता है? राइजोइड से। अगर लिवरवर्ट है तो राइजोइड कैसा होगा? यूनिसेलुलर। मोसेस में कैसा होगा? Multicellular. They possess stem like and leaf like structure. बिल्कुल स्टेम लाइक स्ट्रक्चर भी होती है, लीफ लाइक स्ट्रक्चर भी होती है मोसेस में। The sporophyte is free living and photosynthetic. No no no, sporophyte जो है वो हो गया टू वन, वो फ्री लिविंग नहीं होता, डिपेंडेंट किस पे होता है? गैमेटोफाइट पे होता है। फोटोसिंथेटिक जो है वो आप कह सकते हैं मोसेस वगैरह में हो सकता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं कि फ्री लिविंग करने से गलत हो गया, तो गलत आंसर कौन सा है इसका? इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? Third option. Zygote does not undergo reduction division immediately. बिल्कुल जाइगोट में इमीडिएटली मियोसिस नहीं होगा, बल्कि जाइगोट से क्या बनेगा? स्पोरोफाइट बनेगा। लिवरवर्ट है तो क्या होगा? उसके अंदर फुट होगा और क्या होगा? कैप्सूल होगा। मोसेस में फुट, सीटा, कैप्सूल होते हैं, पर मार्केंशिया में क्या होगा? मार्केंशिया में तीनों होगा, वो अलग कंडीशन है। 61 न्यूमेटोफोर अथवा श्वसन मूल जो प्रकाश धनात्मक और गुरुत्वीय नकारात्मक किन पौधों में पाई जाती है? न्यूमेटोफोर और breathing root are positive phototropic, positive phototropic and negative geotropic are found in. तो आप बच्चों कह सकते हैं कि ये मैंग्रोव वेजिटेशन में होता है, ठीक है। मैंग्रोव प्लांट वगैरह जो हुआ करते हैं वो ऐसे प्लांट है जो दलदल में होते हैं, ठीक है। और ये जो बच्चों आप कह सकते हैं प्लांट है, इन प्लांट के अंदर वाटर जो है सोइल में वो काफी ज्यादा होता है, इतना ज्यादा वाटर है कि इसकी जो एयर है वो बाहर निकल जाती है, और आप कह सकते हैं कि ये जो प्लांट हुआ करते हैं वो फिर हो जाते हैं कैसे? न्यूमेटोफोर का फॉर्मेशन करते हैं, क्योंकि अगर मान लो वाटर में, अगर सोइल में एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर हो गया तो एयर जो वो बाहर निकल जाएगी, और ज्यादा वाटर होने से, एयर की एब्सेंस होने से रूट वहां पे रेस्पिरेशन कर नहीं पाएगी। तो बच्चों रूट जो है वो जमीन तोड़ के बाहर निकलती है और क्या करती है वहां पर? रेस्पिरेशन करती है। Question number 62, match column first with column 2 and choose the correct combination from the option given below column. यहाँ पे आपको दे रखा है position of floral parts on thalamus represented in. तो देखो हाइपोगाइनस जो है वो कंडीशन किसमें होती है, तो आप देखो एनसीईआरटी के बच्चों क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में जो एग्जांपल दे रखे हैं सीधा क्वेश्चन यहाँ पे है, ठीक है। आपको बस एनसीईआरटी की लाइन जो है वो याद होनी चाहिए इस क्वेश्चन में।
तो हाइपोगाइनस किसमें होगा? ब्रिंजल में। पेरिकाइनस किसमें होगा? पीच में। और एपिगाइनस किसमें होगा? रे फ्लोरेट्स ऑफ सनफ्लावर में। ठीक है, तो आंसर इसका हो गया ए में टू, बी में थ्री और सी में वन। करेक्ट आंसर इज फोर। डंबलाकार रक्षक कोशिकाएं पाई जाती है। Dumbbell shape guard cell occurs in, सीधी सी बात है भाई, डंबल शेप किसमें होती है? मोनोकोट में होती है। Member of family Poaceae like grasses, member of family Fabaceae like pea, या प्लांट ऑफ ऑल मोनोकोट। अब देखें बच्चों, याद रखना, अगर आप कंडीशन देखें तो मोनोकोट के अंदर डंबल शेप सेल पाई जाती है, पर वो dumbbell shape cell all monocot में नहीं होती है, ग्रासेस वगैरह में होती है। तो आंसर यहां पे कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन हो गया। 64, cassia and gulmohar contain which type of aestivation. बिल्कुल याद रखना, केसिया और गुलमोहर ये शो करते हैं इम्ब्रिकेट टाइप का एस्टिवेशन। ठीक है, अब ये थोड़ा सा बच्चों एग्जाम्पल है, वो आपको याद होना चाहिए। 65, axillary buds are present in axil of leaves and are capable of forming. कक्षस्थ कलिकाएं पत्तियों के कक्ष में होती है तथा इनमें बनाने की क्षमता होती है। A branch when cytokinin is proper, a flower when appropriate photoperiodism is received, both 1 and 2। तो देखो आप कह सकते हैं ये जो एक्सिलरी बड हुआ करती है ये ब्रांच का फॉर्मेशन भी कर सकती है और ये फ्लावर का फॉर्मेशन भी कर सकती है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया? थर्ड ऑप्शन हो गया। A branch and flower which never depends upon factor. ये बच्चों गलत है, ब्रांच और फ्लावर जो है ये बनते हैं पर डिपेंड किस पे करता है? डिपेंड करता है फैक्टर के ऊपर। ठीक है, क्योंकि जो साइटोकाइनिन है वो क्या करता है? वो लेटरल डोमिनेंसी करता है। साइटोकाइनिन क्या करता है? ब्रांचेस का फॉर्मेशन करता है। अब मान लो साइटोकाइनिन ही नहीं है तो बच्चों उस कंडीशन में ब्रांच का फॉर्मेशन हो नहीं पाएगा। और फ्लावरिंग के लिए क्या चाहिए आपको? फोटोपीरियडिज्म चाहिए, है ना। तो दोनों पॉसिबल है। एनसीईआरटी में सिर्फ इतना दे रखा है कि जो एक्सिलरी बड है उससे ब्रांच बनती है, फ्लावर बनता है, पर कौन सी कंडीशन में बनती है ये आपको यहां पर देखना पड़ेगा। 66, घासों में शिराओं के सहारे विशेष अभ्यक्ष अधिचर्मीय कोशिकाएं जो बड़े अवकाश युक्त रंगहीन कोशिकाओं में परिवर्तित होती है। In grasses certain adaxial epidermal cell along the veins modify themselves into large empty colourless cells called. तो याद रखना, अगर मान लो लार्ज सेल है, एम्प्टी सेल है, कलरलेस सेल है, तो बताओ ये कंडीशन किसमें होती है? बुलीफॉर्म सेल में होती है। याद रखना बुलीफॉर्म सेल कहाँ होती है? जो मोनोकोट लीफ है उसकी एडेक्शियल सरफेस जो हुआ करती है उस एडेक्शियल सरफेस पर बुलीफॉर्म सेल होती है। इसका फंक्शन क्या है? Folding and unfolding of leaf, ताकि जो ट्रांसपिरेशन है उसको मेंटेन किया जा सके। 67, tylosis and outgrowth from simple xylem parenchyma cell into the lumen of a vessel in which.
Parenchyma partially और completely blocks the cavity are present in. बच्चों टाइलोसिस वगैरह जो है वो तब जब होगा जब लिग्निन वगैरह का डिपोजिशन बहुत ज्यादा होता है, और हाईली डिपोजिशन ऑफ लिग्निन किसमें होता है, आप कह सकते हैं हार्टवुड में होगा। पेरिडर्म जो है वो अलग चीज है। पेरिडर्म का मतलब तो क्या हो गया बच्चों, पेरिडर्म का मतलब हो गया जिसके अंदर कोर्क भी आ गया, इसके अलावा आप क्या कह सकते हैं इसके अंदर कोर्क कैम्बियम भी आ गया, इसके अलावा इसमें क्या आ गया, सेकेंडरी कॉर्टेक्स भी आ गया। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो गया second option. 68, which of the following tissue, अगर आप कंडीशन देखें तो क्या बोल रहा है, which of the following tissue is not produced by the activity of apical meristem. Apical meristem की एक्टिविटी से कौन सा अ, नहीं बनता? Interfascicular cambium, dermal tissue, vascular tissue, cork and endodermis. तो याद रखना डर्मल टिश्यू हो गया एपिडर्मिस वगैरह, वो सब एपिकल मेरिस्टेम से बनता है। बच्चों वैस्कुलर टिश्यू जाइलम फ्लोएम ये भी इससे बनता है। कॉर्टेक्स एंड एंडोडर्मिस ये भी इससे बनता है। Not produced by the activity of apical meristem. Interfascicular cambium जो होता है ये interfascicular cambium activity of apical meristem से नहीं आता, बल्कि ये परमानेंट टिश्यू से आता है। समझ रहे बात को, ये किससे आता है, परमानेंट टिश्यू से आता है। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। इस तरीके से याद करो, अपने पास में कंडीशन आती है यू, ये होता है इंटरफेसिकुलर कैम्बियम। तो इसका जो फॉर्मेशन है वो किससे नहीं होता, एपिकल मेरिस्टेम से नहीं होता, बल्कि बच्चों यहाँ पर जो मेडुलरी रेस वगैरह होती है उससे होता है। 69, निम्न शब्दों पर विचार कीजिए। Consider the given terms, absence of phloem parenchyma, sclerenchymatous bundle sheath, presence of cavity in protoxylem like water cavity, above character relate with following. ये देखो बच्चों सारे कैरेक्टर किसके हैं, अब ये सारे एनसीईआरटी की लाइन है। मोनोकोट जो है, स्टेम ऑफ मोनोकोट, उसमें फ्लोरन पेरेन्काइमा क्या होती है, एब्सेंट होती है। एक लाइन दे रखी है एनसीईआरटी में कि phloem parenchyma is found, found in dicot, ठीक है, मेनली। स्क्लेरेन्काइमेटस बंडल शीट ये भी किसमें होता है, मोनोकोट के स्टेम में होता है। Presence of cavity in protoxylem like water cavity, ये कंडीशन सिर्फ और सिर्फ किसकी है, सेकंड ऑप्शन की है, स्टेम ऑफ मोनोकोट की है। 70, जब जीव द्रव्य कुंचित कोशिका को आपने जल या अल्प परासरी विलयन में रख दिया जाता है तो क्या होगा, when a plasmolyzed cell is placed in water of high water और hypotonic solution then what will be happen. देखें अगर आप कंडीशन देखें, ये आपके पास में वाटर है, वाटर में आपने क्या रख दिया, सेल। वाटर आएगा अपने high concentration to low concentration. अच्छा, अगर आपके पास बच्चों हाइपोटोनिक सॉल्यूशन है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, because hypotonic solution का मतलब क्या है, उसमें हाइपो है, कम है। क्या कम है, सोल्यूट कम है। वाटर उसमें क्या होता है, ज्यादा, तो water is always more from high concentration to low concentration. तो बताओ जैसे ही पानी सेल में आएगा तो सेल कैसी होती है, इनलार्ज। और जैसे ही सेल इनलार्ज हो रही है इसका मतलब इसका टर्गर प्रेशर क्या होगा, आप कह सकते हैं इसका टर्गर प्रेशर ज्यादा होगा। तो TP of cell is increase. Answer बच्चों यहाँ पे कौन सा ऑप्शन हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया। ठीक है, आगे देखिए, वाष्पोत्सर्जन और मूल दाब जल को कैसे चढ़ाते हैं? भाई ट्रांसपिरेशन तो पुल करता है, याद करो ट्रांसपिरेशन पुल की नेचर कैसी होती है, नेगेटिव टेंशन होता है, वो हमेशा पुल करता है। रूट प्रेशर जो है वो क्या करता है, पुश करता है वाटर को, किसके अंदर, जाइलम के अंदर। तो आंसर हो गया pushing, pulling it upwards, pulling and pushing it respectively, बिल्कुल सही है। जो ट्रांसपिरेशन है वो क्या करता है, पुलिंग करता है, और बच्चों यहां पर जो आप कह सकते हैं रूट प्रेशर वो क्या करता है, पुशिंग करता है। 72, जल अवशोषण की दर उच्च होगी यदि the speed of water absorption will be greater if the, जब मृदा जल तथा जाइलम वाहिकाओं के परासरण दाब में अंतर सदैव कम हो। The difference between osmotic pressure of soil water and that of xylem vessel is always less. अगर बच्चों डिफरेंस कम होगा तो फिर डिफरेंस कम होने से क्या होता है, वाटर का मूवमेंट स्लो होगा। अगर एक तरफ वाटर बहुत ज्यादा है, एक तरफ वाटर बहुत कम है, तो वाटर स्पीडली कहां से आएगा, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन आएगा। The difference between osmotic pressure of soil water and that of xylem vessel is always more, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। The osmotic pressure of soil water is always more than that of xylem xylem vessel. अगर osmotic pressure of soil water is always more than that of xylem vessel, तो याद रखना अगर सोइल के अंदर ऑस्मोटिक प्रेशर हाई है, इसका मतलब वहां पे पानी कम हो गया, because OP proportional to solute, और पानी कम है तो फिर पानी आगे बढ़ेगा कैसे, पानी कैसे मूव करेगा, हाई टू लो करेगा। The osmotic pressure of soil water is always same, same तो बच्चों यहाँ पे कंडीशन हो ही नहीं सकती, इक्विलिब्रियम हो जाएगा। आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, सेकंड ऑप्शन हो गया। 73, इन एंटीपोर्ट, एंटीपोर्ट में याद रखना एंटीपोर्ट में क्या होगा, एक प्रोटीन होगी जो एक बार में दो मॉलिक्यूल को पास करेगी अपोजिट डायरेक्शन में। देख लो इसमें two molecules are transported in the same direction, no, only one molecule, no, two molecule are moved in opposite direction across the membrane, बिल्कुल सही है, नो ट्रांसपोर्ट, नो। आंसर कौन सा हो गया इसका, थर्ड ऑप्शन हो गया। 74, which one is against the theory of ascent of sap given by Dickson and Jolly? निम्न में से कौन सा डिक्सन और जॉली के रसारोहण के सिद्धांत के विरुद्ध होते हैं?
पोर इन ट्रैकियरी एलिमेंट, संवहनी तत्व के छिद्र, cohesion force of water molecules, adhesion force of water molecules या रिक्वायरमेंट ऑफ एटीपी। याद रखना ये जो, अ, डिक्सन जोली का एसेंट ऑफ सेप था वो बेस था पांच चीजों के ऊपर। मेन यहां पर था ट्रांसपिरेशन पुल, इसके अलावा चार फोर्स इसको हेल्प कर रहे थे, कोहेसिव फोर्स, एडेसिव फोर्स, इसके अलावा आप कह सकते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ, टेंसाइल स्ट्रेंथ, और इसके अलावा आप यहाँ पे कह सकते हैं कि जो वाटर के मॉलिक्यूल्स वगैरह होते हैं वो भी क्या करते हैं, एक दूसरे की हेल्प करते हैं, आपस में चिपके हुए रहते हैं। तो इस तरीके से ये सारे के सारे इसमें था। लेकिन याद रखना बच्चों, हाँ एक सरफेस टेंशन भी था, तो मेन कौन था, ट्रांसपिरेशन पुल, इसके अलावा cohesive force, adhesive force, tensile strength, और इसके अलावा आप क्या कह सकते हो सरफेस टेंशन, पांच होते हैं। तो यहाँ रिक्वायरमेंट ऑफ एटीपी नहीं आती क्योंकि ये पैसिव प्रोसेस है और पैसिव प्रोसेस में एटीपी का जो यूज है वो कभी भी नहीं हुआ करता। If oxygen is labelled with O18, which molecule will become radioactive as glycolysis, Krebs cycle and oxidative phosphorylation are completed? अगर मान लो बच्चों O2 में O18 है, इसका मतलब O18 का मतलब ये मार्क्ड हो गया, तो Krebs cycle, uh, and oxidative phosphorylation का मतलब ईटीएस पूछ रहा है आपको, आर कंप्लीटेड, तो किसमें, अ, आप कह सकते हैं रेडियो एक्टिव सबस्टांस होगा, कोई दिक्कत नहीं है। यदि आपने O18 दिया है तो वो जो O18 है, अगर आप कंडीशन देखें तो वो O18 store किस फॉर्म में होगा, आप यहां पर फोकस करें तो बताओ O18 store किस फॉर्म में होगा, वो आप कह सकते हैं भाई वाटर के फॉर्म में स्टोर होगा। तो याद रखना हम लोग बाहर से यहां पर जो O18 देंगे वो स्टोर किस फॉर्म में हो जाएगा, वाटर के फॉर्म में हो जाएगा। तो आंसर यहाँ पे हो गया वाटर। CO2 जो है, इस CO2 के अंदर अपन क्या कह सकते हैं, जो O2 है वो बाहर से जो मार्क्ड है वो नहीं आएगी, एटीपी में कोई रोल नहीं होता वो O2 का, और जो NADH2 है यहाँ भी कोई रोल नहीं होता, तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। इसको बच्चों आप एक तरीके से और भी कर सकते हो। सीधी सी बात है, आपको क्रेब्स साइकिल पूछ रहा है तो क्रेब्स साइकिल में और ईटीएस में कॉमन कौन है, अरे वाटर ही तो है। CO2 सिर्फ कहां पे निकलेगी, क्रेब्स साइकिल में, ईटीएस में नहीं आएगी। पर जो वाटर है वो क्रेब्स साइकिल के अंदर भी आएगा और ईटीएस के अंदर भी आएगा, मतलब बाहर निकलेंगे। तो आंसर यहाँ पे हो गया फर्स्ट ऑप्शन। 76, which one is correct, निम्न में से एक वह जो सत्य है। Krebs cycle and chemiosmosis are inhibited in aerobic condition. Krebs cycle and chemiosmosis are inhibited in anaerobic condition. भाई जो एनारोबिक कंडीशन है बच्चों उसके अंदर क्रेब्स साइकिल नहीं होगा, ठीक है, नहीं तो उसमें आप कह सकते हैं लिंक रिएक्शन होगी, न क्रेब्स साइकिल होगा और न ईटीएस होगा, ठीक है। वो क्रेब्स साइकिल अगर नहीं हुआ, ईटीएस नहीं हुआ, तो आप कह सकते हैं कि बिना ईटीएस में फिर उसके बाद केमियोस्मोटिक थ्योरी अप्लाई नहीं होगी।
Both glucose and fructose readily enter the glycolytic pathway. अगर आप कंडीशन देखें तो ग्लूकोज की भी एंट्री हो सकती है और फ्रक्टोज की भी एंट्री हो सकती है और बराबर अमाउंट में एनर्जी का फॉर्मेशन होता है। Glucose and fructose are phosphorylated by hexokinase. बिल्कुल ग्लूकोज से क्या बनता है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, फ्रक्टोज से क्या बनता है, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट। तो आंसर यहाँ पे हो गया ऑल, सारे स्टेटमेंट सही है। 77, which of the following steps is associated with ATP formation and substrate level phosphorylation? निम्न में से वह पर जो एटीपी निर्माण और आधारित स्तर फास्फोरिलीकरण से संबंधित है। इसका मतलब ये हुआ कि ऐसा कौन सा इसमें स्टेप है जहां पे NADH2 का फॉर्मेशन नहीं हो रहा, FADH2 का फॉर्मेशन नहीं हो रहा, सिर्फ एटीपी बन रही है या जीटीपी बन रही है। तो आप देखते हैं सक्सिनिल कोएंजाइम से बन रहा है सक्सिनिक एसिड। देखिए अगर सक्सिनिक कोएंजाइम ए से सक्सिनिक एसिड बन रहा है तो आप कह सकते हैं कि इस प्रोसेस के अंदर जीटीपी का फॉर्मेशन होगा और जीटीपी जो है उसको आप लोग क्या कह सकते हो, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन होता है। बाद में जो बच्चों जीटीपी होगा ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट चेंज किसमें हो गया, ग्वानोसिन डाइफॉस्फेट में, और बाहर क्या निकाल दिया, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट। फिर ये जो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट है बताओ इसके साथ में अटैचमेंट किसका होगा, एडीपी का, और फॉर्मेशन किसका हो गया, एटीपी का। तो देखो यहाँ पर जीटीपी से एटीपी का फॉर्मेशन डायरेक्टली होता है, बिना ईटीएस के होता है, बिल्कुल सही है। वन थ्री डाई पीजीए से बना है थ्री पीजीए, बिल्कुल सही बात है बच्चों। भाई ग्लाइकोलाइसिस की रिएक्शन है, यहाँ पे दो फॉस्फेट है और यहाँ पर एक ही फॉस्फेट है। यहाँ फॉस्फेट फर्स्ट पर भी है और थर्ड पर भी है, यहाँ सिर्फ थर्ड पर है। तो फर्स्ट कार्बन का जो फॉस्फेट आप देख रहे हो वो बाहर निकल गया, उसको एडीपी गेन करेगा और कन्वर्ट किसमें हो गया, एटीपी के अंदर। पेप से बनता है पायरुविक एसिड, ये लास्ट स्टेप है किसका, ग्लाइकोलाइसिस का। तो देखो यहाँ पे चारों में एटीपी का फॉर्मेशन होगा सबस्ट्रेट लेवल पर। 78, in yeast cell if TCA cycle is shut down due to lack of O2 glycolysis will probably, यदि यीस्ट कोशिकाओं में O2 की कमी के कारण टीसीए चक्र बंद हो जाए तो ग्लाइकोलाइसिस संभवतः, अगर बच्चों O2 की कमी हो गई और जो टीसीए साइकिल है वो क्या हो गया, इसमें बंद हो गया, ठीक है, शट डाउन हो गया, तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, ग्लाइकोलाइसिस बंद नहीं होगा बल्कि बढ़ेगा। बच्चों अगर O2 की कमी हो गई इसका मतलब एरोबिक रेस्पिरेशन नहीं हो पाएगा, एरोबिक रेस्पिरेशन नहीं हो पाएगा तो सेल को ज्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ेगी। अगर एरोबिक रेस्पिरेशन नहीं होगा तो यीस्ट क्या करेगा, एन एरोबिक रेस्पिरेशन करेगा, और एनारोबिक रेस्पिरेशन से इतनी एनर्जी डेवलप हो नहीं पाती, तो ज्यादा एनारोबिक रेस्पिरेशन करने के लिए बताओ वो ग्लाइकोलाइसिस भी क्या करेगा, ज्यादा करेगा। 79, O2 इसके द्वारा उपयोगित होती है, O2 is used by, तो याद रखना O2 का जो यूज है वो कैसे हो पाएगा वो देखते हैं अपन। बालको O2 is used by citric acid cycle, no, citric acid cycle का मतलब होता है Krebs cycle, and the first product of Krebs cycle is citric acid. So Krebs cycle is also known as citric acid cycle, but there is no use of oxygen about, uh, Krebs cycle. Electron transport chain, electron transport chain में बच्चों बिल्कुल O2 का यूज होगा, लास्ट स्टेप में होगा। सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन या एटीपी सिंथेटेज। तो याद रखना बच्चों, आप इस 79 नंबर क्वेश्चन में कह सकते हैं कि सिर्फ ईटीएस के अंदर रोल किसका है, O2 का है, न तो एटीपी फॉर्मेशन में है और न यहां पर फॉस्फोराइलेशन के अंदर होगा। 80 इनिश, इसका देखो बच्चों अपने पास में एक डायग्राम ही दे रखा है एनसीईआरटी में, बिल्कुल लास्ट में इसको समझा रखा है। 80 initially embryo of plant and apical meristem represent following type of growth. अगर आप कंडीशन देखें तो इनिशियली एक एम्ब्रियो जो होता है प्लांट में and apical meristem represent following type of growth. Starting में क्या करता है वो आप कह सकते हैं जियोमेट्रिक ग्रोथ करता है। फिर बच्चों उसके बाद में जब उसमें प्लूमुल बन जाएगा, जब उसमें रेडिकल बन जाएगा as like a meristematic tissue, तो वो क्या शो करेगा, आप कह सकती हो एरिथमेटिक ग्रोथ शो करता है। आंसर आपको यहाँ पे क्या हो गया, फोर्थ ऑप्शन हो गया। 81 abscissin layer formation in main function of, मुख्यतः विलगन परत निर्माण किसका कार्य है? बच्चों विलगन जो काम है वो आप कह सकते हैं विलगन हार्मोन का है, एब्सिसिन हार्मोन का है, मतलब एब्सिसिक एसिड का है। 82 PGR lead metabolic changes in cells of organ plant, this effect of PGR messenger may be. PGR अथवा पादपों की कोशिकाओं में उपापचयी परिवर्तन को बढ़ावा देता है, ये पीजीआर का यह प्रभाव हो सकता है। बिल्कुल। ग्रोथ प्रमोटर, बच्चों ग्रोथ अगर है इसका मतलब मेटाबॉलिक रिएक्शन क्या होती है, इंक्रीज होती है। ग्रोथ इनहिबिटर, अगर बच्चों ग्रोथ को आप इनहिबिट कर रहे हो तो उस कंडीशन के अंदर भी आप कह सकते हैं कि जो मेटाबॉलिज्म है वो प्रमोट करने वाला नहीं बल्कि इनहिबिट करने वाला स्टार्ट हो जाएगा। ओके, डिफरेंशिएशन का मतलब होता है बच्चों मेरिस्टेमेटिक सेल से परमानेंट सेल का बनना, और परमानेंट सेल में डिवीजन नहीं होता तो मेटाबॉलिक रिएक्शन उसमें क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ठीक है, तो आंसर फर्स्ट भी सही है, सेकंड भी सही है, तो यहाँ करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। आगे देखो, ऑर्किड बीज छोटे तथा दो बीजपत्र युक्त होते हैं, ऑर्किड पादप होते हैं। Orchid seeds are, uh, small have two cotyledons. तो ये क्या होते हैं, ये हाइड्रोफाइटिक प्लांट्स है, या फिर ये एपिफाइटिक प्लांट है। बच्चों जीरोफाइट तो नहीं होता, ऑर्किड वगैरह जो उसमें डेजर्ट कंडीशन नहीं होती, तो हाइड्रोफाइट है या एपिफाइट है। देखें याद रखना बच्चों, ऑर्किड की बात अगर आप यहाँ पे करें तो ऑर्किड के अंदर कंडीशन आती है अधिपादप की, एपिफाइट की। लाइन दे रखी है एनसीईआरटी के अंदर कि मैंगो का जो प्लांट होता है बच्चों उसके ऊपर ऑर्किड वगैरह जो है वो क्या करता है, सर्वाइव करता है। तो जो प्लांट दूसरे प्लांट के ऊपर होगी उसे आप लोग क्या कहते हो, अधिपादप, उसे आप लोग क्या कहोगे, एपिफाइट। 84, वृद्धि हार्मोनों की उपरोक्त दी गई भूमिका के संदर्भ में अधिकतम कार्य किसके द्वारा दर्शाए जाते हैं? इथाइलिन, ऑक्सिन, जिब्रेलिक एसिड या एब्सिसिक एसिड। फ्रूट राइपनिंग है तो बच्चों कौन करेगा, इथाइलिन करेगा। सीड जर्मिनेशन कौन करेगा, जिब्रेलिक एसिड करेगा। डिफरेंशिएशन ऑक्सिन करता है। फीमेल फ्लावर इन कुकुम्बर ये आप कह सकते हैं इथाइलिन करता है। Delay leaf senescence, petiole elongation in deep water rice, flowering in mango. तो देखो बच्चों यहाँ पर ये जो आप फंक्शन देख रहे हो ये फंक्शन मेनली बताओ रिलेटेड किससे हो गए, आप कह सकते हैं यहाँ पर ही हो गए इथाइलिन से। तो आंसर यहाँ पे कौन सा हो गया, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। 85, cytokinin help in delaying the leaf falling senescence mainly by. Cytokinin पत्तियों के गिरने, परिपक्वन होने, विलंबन के लिए सहायक है किसके द्वारा? Promoting nutrient mobilisation, inhibiting cell division, promoting cell elongation, promoting cell differentiation. अगर मान लो बच्चों साइटोकाइनिन जो है वो पत्तियों के गिरने, परिपक्व होने, विलंब के लिए सहायक है, डिले करता है लीफ फॉलिंग को। कैसे? ये बच्चों न्यूट्रिशन को बढ़ा देता है, जिससे मेटाबॉलिज्म क्या रहता है ज्यादा, और ज्यादा मेटाबॉलिज्म होने से लीफ वगैरह जो है उसमें एंटी एजिंग होता है, इसे बोलते हैं रिचमंड लैंग इफेक्ट। तो आंसर यहाँ पे कौन सा आ गया, फर्स्ट ऑप्शन आ गया। 86, अर्ध स्वायत्त कोशिकांग है, सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेली है, have linear, अच्छा प्लास्टिड की बात कर रहा है तो बच्चों प्लास्टिड कैसा है, सेमी ऑटोनोमस है, have linear DNA, no, carry out ATP synthesis, yes, BGA have plastid, बच्चों बीजीए प्लास्टिड नहीं होता, उसमें क्रोमेटोफोर होता है, occurs in all photosynthetic organisms, ये भी यहाँ पे गलत है। तो बताओ लवकों के संदर्भ में सही कथनों की संख्या होगी, तो आप कह सकते हो यहाँ पे आंसर कौन सा हो गया, 86 की बात अपन यहाँ पे करें, अर्धस्वायत्त कोशिकांग है, ये गलत हो गया यहाँ पर, लीनियर डीएनए इसमें नहीं होता, एटीपी का फॉर्मेशन करेगा, बीजीपी जो है उसमें है प्लास्टिड नहीं होगा, occurs in all photosynthetic organism, सभी प्रकाश संश्लेषी जीवों में होता है। तो बच्चों जैसे मान लो आप कह सकते हैं कि जो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं है ना, उसके अंदर क्या नहीं होता, प्लास्टिड नहीं होता। तो आंसर आपका यहाँ पे हो गया, कितने इसमें स्टेटमेंट सही है, तो इसका आंसर हो गया सेकंड ऑप्शन। ओके, नेक्स्ट इसके बाद question number 87, read the following statement carefully and choose the correct option with respect of eukaryotic cell.
All eukaryotic cells are identical in structure, सभी यूकैरियोटिक कोशिकाएं संरचना में समान होती है। Mitochondria and plastid are semi autonomous organelle, ठीक है। Ribosome are always associated with plasma membrane, ठीक है। तो बच्चों ये उसके लिए है, प्रोकैरियोटिक के लिए, यूकैरियोटिक के लिए नहीं है। There is an extensive compartmentalization of cytoplasm through the presence of membrane bound organelle, बिल्कुल सही है। तो बच्चों यहाँ पे सही आंसर कौन सा हो गया 87 के अंदर? 2 एंड 4। आंसर यहाँ पे सेकंड ऑप्शन देखो। भाई सभी यूकैरियोटिक सेल जो है बच्चों ये स्ट्रक्चर में एक जैसी नहीं होती है, डिफरेंट टाइप की सेल की बताओ स्ट्रक्चर भी क्या होती है, डिफरेंट डिफरेंट हुआ करती है। 88 the plastid are characteristics of लवक लक्षण है। बताओ लवक किसका लक्षण है? एनिमल सेल का नहीं, प्लांट सेल का और यूग्लिनोइड्स का। ओके, प्लांट सेल का फंजाई का, फंजाई का नहीं होता, प्लांट सेल का प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ का नहीं होता, तो आंसर यहाँ पे सेकंड ऑप्शन हो गया। 89 द रेजिडुअल बॉडी कंटेन्स, तो बताओ रेजिडुअल बॉडी में क्या होता है? Proenzyme, digested material, undigested material या precursor of enzyme and lipid. तो आप कह सकते हैं कि बच्चों अपशिष्ट काय वगैरह जो होता है उस अपशिष्ट काय के अंदर हुआ करता है अनडाइजेस्टेड सबस्टांस, और एनसीईआरटी में इसको लिखा हुआ है स्टोरेज सबस्टांस या रिजर्व सबस्टांस। 90 एक कोशिकांग जिसकी अंतःभित्ति वलित होती है जो अल्ट्रासोनिक विघटन से इसके छोटे छोटे टुकड़े बनाते हैं जो एटीपी संश्लेषण कर सकते हैं, यह कोशिकांग है। An organelle show a highly folded inner wall, ultrasonic disruption of the organelle yield fragments which can synthesize ATP, the organelle is। ये देखो बच्चों यहाँ पे इसमें अंतर्भित्ति को वलित किया हुआ है, तो कंडीशन किसमें आ गई? माइटोकॉन्ड्रिया में आ गई। 91 अंकुरित होते हुए बीजों की कोशिकाओं में श्वसन की दर हुआ करती है। सीधी सी बात है, अगर बच्चों सीड जर्मिनेशन कर रहा है इसका मतलब उसकी मेटाबॉलिक रेट क्या होगी? हाई, और हाई मेटाबॉलिक रेट में रेस्पिरेशन भी क्या होगा? फास्ट होगा। ये गलत हो गया, due to low number of mitochondria, slow rate नहीं होगी, आंसर इसका हो गया सेकंड ऑप्शन। 92 Golgi body is the important site of formation of, Golgi body क्या बनाता है? ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोलिपिड बनाता है, प्रोटीन बनाता है कौन? आरईआर, लिपिड कौन बनाएगा? एसईआर। आंसर इसका हो गया थर्ड ऑप्शन। 93 enzyme nitrogenase is highly sensitive to molecular oxygen, so it require, so it require anaerobic condition. याद करो जो बच्चों नाइट्रोजनेज एंजाइम है उसका इनहिबिटर कौन होता है? उसका इनहिबिटर होता है ऑक्सीजन, तो एनारोबिक में फर्क कर पाएगा। 94 फोटोलाइसिस ऑफ वाटर नीड, बच्चों वाटर के फोटोलाइसिस के लिए आपको मैग्नीज और क्लोरीन इनके आयंस की रिक्वायरमेंट होती है। लाइन एनसीईआरटी की। Which pair is wrong? Manganese, rubisco, boron, pollen tube, magnesium, ribosome, potassium, stomata opening. बच्चों रुबिस्को में यहाँ मैग्नीज नहीं आता, बल्कि यहाँ पे क्या आता है? मैग्नीशियम आता है, इसका एक्टिवेटर मैग्नीशियम है।
96, chloroplast are disrupted and the stroma separate from the lamellae. The isolated stroma will fix CO2 if it is supplied with. Lamina से स्ट्रोमा के पृथक्करण के समय हरित लवक तोड़े जाते हैं। पृथक्करण स्ट्रोमा CO2 स्थिरीकरण करेंगे यदि इन्हें दिया जाता है। बच्चों स्ट्रोमा CO2 का फिक्सेशन कर सकता है अगर इसको लाइट रिएक्शन का प्रोडक्ट मिल जाए। और what is the product of light reaction? ATP and NADPH। तो आंसर यहाँ पे कौन सा होगा 96 में? फोर्थ इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। 97, सी थ्री पादपों में नए पाए जाने वाला एंजाइम कौन सा है? बच्चों सी थ्री पादप में पेप कार्बोक्सिलेज एंजाइम नहीं होगा क्योंकि ये कौन से प्लांट में होता है? सी फोर प्लांट में होता है। यहाँ सीधा एंजाइम कौन सा है? रुबिस्को है। आंसर यहाँ पे कौन सा 97 में? सेकंड ऑप्शन हो गया। जेड योजना संबंधित है, the Z scheme refers to the type of photosynthetic used in plants found in area with mineral precipitation, the pattern of stroma within the chloroplast of photosynthetic plants, the carbon fixation process also known as the Calvin cycle. ये बिल्कुल सही बच्चों, जेड स्कीम क्या है? लाइट रिएक्शन में एनर्जी का डायग्राम हुआ करता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। याद करो हम लोग जो पीएस सेकंड और पीएस फर्स्ट बनाते हैं इस तरीके से जेड स्कीम को शो करते हैं, तो वास्तव में ये क्या है? एनर्जी प्रोड्यूस करने का वे है ताकि एटीपी और एनएडीपीएच टू बन जाए। 99, the electron flow PS second to NADP is uphill downhill uphill downhill. Answer कौन सा हो गया? फर्स्ट ऑप्शन हो गया, पहले अपहिल डाउनहिल अपहिल और फिर डाउनहिल, तो आंसर यहाँ पे हो गया first. PS second is physically located on which side of the thylakoid membrane? बच्चों थाइलेकोइड की जो मेम्ब्रेन है उसमें पीएस सेकंड अंदर की तरफ हुआ करता है। अंदर की तरफ होने से क्या होगा, ताकि जब वाटर का फोटोलाइसिस होगा तो इसको इजीली क्या मिल जाए, इलेक्ट्रॉन मिल जाए। तो आंसर इसका हो गया इनर साइड, आउटर साइड नहीं होगा। Within the lumen of thylakoid, lumen में नहीं होता। Position of PS second shifted from inner, shifted कभी नहीं होता। आंसर बच्चों यहाँ पे कौन सा है? नंबर 1। ये बच्चों हमने यहाँ पर पेपर का सॉल्यूशन किया, उम्मीद आपने एंजॉय किया होगा। Thank you.